मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। नमस्कार, शाम के सवा नौ बज रहे हैं और मैं हूं आपके साथ राजेंद्र प्रसाद और आप सभी का हार्दिक स्वागत है Samyak Civil Services के यूट्यूब चैनल पर। और आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप सभी का हार्दिक स्वागत है, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। और हमारे साथ कौन कौन जुड़ रहे हैं? किट्टू, रमेश, गुड्डी, ममता, रॉयल, सुनील, सुरेश, पूजा शाह, खानाबदोश, डोरेमोन और गुड्डी यादव, आप सभी का गुड इवनिंग, राम राम, नमस्कार, प्रणाम स्वीकार है। सुरेश जमेरिया, जय श्री कृष्णा, पंकज राजपूत, आप सभी बालक बालिकाओं का हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत है। और प्यारे विद्यार्थी मित्रों, आज हम पढ़ेंगे राजस्थान कला संस्कृति एवं इतिहास के बेहतरीन शानदार जानदार क्वेश्चंस जो आगामी एग्जाम में और आपके लिए बहुत लाभदायक रहेंगे, जबरदस्त रहेंगे। और ये भी सुन लीजिए, आज Samyak Civil Services अपना नौवां स्थापना दिवस मना रहा है। इस खुशी के लिए और इस खुशी को विद्यार्थियों संग साझा करने के लिए मैं लेकर आया हूं लगभग दो घंटे के आसपास की महामैराथन होगी अपने। जितने भी अच्छे क्वेश्चन है मैं उनको चुन चुन करके लाया हूं, इसीलिए और थोड़ा सा हम लेट हो गए और अब हम शुरुआत करते हैं। तो इसलिए एक बार जोरदार तरीके से शेयर कर दीजिए भैया लेक्चर को, क्या फटाफट से लेक्चर को शेयर करिए। और आइए हम शुरुआत करेंगे आज के लेक्चर की। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि Samyak Civil Services अपना नौवां स्थापना दिवस मना रहा है, इसलिए आप सभी भी इस और खुशी में शामिल होइए। आप सभी विद्यार्थियों के लिए इस अवसर पर और 25% का ऑफ चल रहा है बिल्कुल, और ये 20 फरवरी तक वैलिड रहेगा। RAS प्री और PSI के ऑनलाइन कोर्स और टेस्ट सीरीज पर विशेष उपहार रहेगा। करना क्या है, सम्यक आईएएस एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, वहां पर यूज कोड करके सम्यक 25 यानी सम्यक 25 कोड यूज करके और आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। और बिल्कुल और भी मैं बता दूं स्पेशल बात कि अभी तक जो कोर्स 45,000 25,000 कुछ के थे, है ना, ऑनलाइन कोर्सेज, वो आ, अब आपको स्पेशल 9,000 रुपए में मिलेगा। कितने रुपए में? 9,000 रुपए में। RAS प्री और PSI का बिल्कुल लाइव क्लास से जो ऑफलाइन क्लासेज है वो उसके माध्यम से जो क्लासेज चलती है वो आपको ऑनलाइन प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो लीजिए हम शुरुआत करते हैं। तो विद्यार्थियों ध्यान रखना, आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो और जुड़िए आप सम्यक के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करिए। लीजिए आपके लिए पहला सवाल बहुत बढ़िया सा। आइए मित्रों, अपना पहला सवाल है, यहां कुछ युद्धों की सूची दी गई है जो मध्यकालीन राजस्थान में लड़े गए थे। तराइन का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध और सुमेल का बंटवाड़ा का युद्ध। अपने को इनको क्या करना है, यानी सुमेलित करना है। इनमें पहले कौन सा हुआ, क्या हुआ, तब तक मैं बताता हूं, आप कुछ बताएंगे। तराइन का जो प्रथम युद्ध है ये ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में कब हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ। और सुमेल का युद्ध अपन बात करें, गिरी सुमेल का युद्ध पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में, राव मालदेव वाला, ठीक है। खानवा का युद्ध अपन बात करें पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी। और बटवाड़ा का युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी माधो सिंह और अपन बात करें कोटा के शत्रुशाल के मध्य। बताएंगे मित्रों, अब इसमें से थोड़ा खुद आप ही देख करके बताएंगे। लेखाराम आज आप पहली बार जुड़े हो तो सभी का स्वागत है। लीजिए, बहुत सारे विद्यार्थी और भी जुड़ रहे हैं, सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। एक बार आप लेक्चर को लाइक करो, चैनल को आप फटाफट से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन आप जरूर दबाइए। और इसमें आपने क्या बताया, कोई बी बता रहा है, कोई ए बता रहा है, अब आप खुद तय नहीं कर सकते कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। बताइए सबसे पहले इनमें से कौन सा युद्ध हुआ? तो मतलब ग्यारह सौ इक्यानवे वाला पहला युद्ध हुआ, उसके बाद में पंद्रह सौ सत्ताईस आएगा, चौवालीस आएगा, तो बताओ कौन सा रहेगा? पंद्रह सौ सत्ताईस, उसके बाद में पंद्रह सौ चौवालीस और उसके बाद में सत्रह सौ चौसठ। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। अब ये भी अपन देख लेते हैं युद्ध किन किन के मध्य होते हैं, क्या किन किन के मध्य होते हैं, क्योंकि आज की जो क्लास रहेगी बहुत भरपूर बेहतरीन मैटर के साथ रहेगी। ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज फर्स्ट और मोहम्मद गोरी के मध्य, और क्या होता है, तराइन का प्रथम युद्ध होता है। लीजिए पृथ्वीराज थर्ड और वर्सेज में कौन होगा? मोहम्मद गोरी। कौन रहेगा? मोहम्मद गोरी। इनके मध्य क्या रहेगा? इनके मध्य होता है युद्ध। और गिरी सुमेल का जो युद्ध होगा आप सभी को पता है कि जिसने कहा था कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता, शेरशाह सूरी। तो यहां पर अपन बात करें राव मालदेव, राव मालदेव वर्सेज में कौन होगा? शेरशाह सूरी। राव मालदेव वर्सेज शेरशाह सूरी रहेगा, शेरशाह सूरी। लीजिए उसके बाद में चले खानवा का युद्ध, और खानवा का युद्ध किस किस के मध्य होगा? तो खानवा के युद्ध की बात करें मित्रों तो आपको पता होगा राणा सांगा वर्सेज बाबर, और यही जो, जो युद्ध होता है जिसने हिंदुस्तान का इतिहास बदल दिया था, दिशा और दशा बदल दी थी, ठीक है। राणा सांगा वर्सेज में कौन होगा? बाबर। लो मित्रों, राणा सांगा वर्सेज बाबर होगा। इधर अपन बात करें बटवाड़ा का युद्ध, और बटवाड़ा का अपन बात करें माधो सिंह, माधो सिंह और वर्सेज में अपन बात करें तो बताइए कौन होगा। देखो माधो सिंह सेकंड कब आएगा? उन्नीस सौ पांच पांच के आसपास कुछ आपने बातें सुनी होगी कि इंग्लैंड गया था, यहां से दो चांदी के बर्तन वर्तन बनवा के ले गया था, याद आया? वो है सेकंड। और फर्स्ट कौन सा हो जाएगा? ये माधो सिंह फर्स्ट हो जाएगा। और अपन बात करें ये किसके खिलाफ युद्ध लड़ता है, मैं थोड़ा सा बताता हूं। कोटा का एक शासक होता है, बटवाड़ा का युद्ध हुआ और इस युद्ध में कोटा के शासक की तरफ से और कौन लड़ता है? झाला जालिम सिंह लड़ता। बहुत अद्भुत युद्ध प्रदर्शन किया उसने। अब मुझे बताएंगे शत्रुशाल, बहुत बढ़िया रमेश, बहुत बढ़िया, मैंने बताया था इसके बारे में। राव माधो सिंह फर्स्ट वर्सेज और अपन बात करें शत्रुशाल, महारावल शत्रुशाल के मध्य क्या हुआ था, ये युद्ध होता है और इसमें और माधो सिंह परास्त हो जाता है, ये शत्रुशाल विजय हो जाता है। अब ये भी आपको पता होगा कौन कौन से युद्ध में किस किस की और विजय होती है, और इसमें पृथ्वीराज विजय होता है। विजय कौन होगा? इसमें रहेगा पृथ्वीराज विजयी।
गिरी सुमेल वाले युद्ध में और कौन रहेगा? ये होता है शेरशाह सूरी विजयी। ओके, इस युद्ध में अपन बात करें खानवा वाले युद्ध में और बाबर विजयी, कौन होगा? बाबर विजयी। और इस युद्ध में अपन बात करें तो कौन होगा? शत्रुशाल विजयी होगा। कौन होगा? शत्रुशाल। इस प्रकार से अपना ऑप्शन बी इज राइट और ये क्वेश्चन अपना कंप्लीट हो गया। शिवराम चौधरी, रेखा, गुड इवनिंग, जय हिंद आप सभी को। अगला सवाल है, बीकानेर के कौन से शासक को उसकी वीरता से प्रभावित होकर, बीकानेर के कौन से शासक को उसकी वीरता से प्रभावित होकर औरंगजेब ने माही मरातिब की उपाधि दी थी? राव दलपत सिंह, राव करण सिंह, राव शूर सिंह, राव अनूप सिंह। बहुत बढ़िया सा सवाल है, एक बार सारे सारे मित्र लेक्चर को लाइक करें। गिरीश सुमेल का युद्ध तो 1544 में हुआ था, तो हमने कितना बता दिया? 1544 ही तो बताया मित्र रोहित मीना, इसमें अट्ठावन थोड़ी बताया मैंने, सत्तावन के बजाय। आओ ठाबरो, तुम भी पता नहीं क्या क्या बातें कर दो। औरंगजेब ने माही मरातिब की उपाधि किससे सम्मानित की थी? आ, बताएंगे, अनूप सिंह बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। ये कुछ बालक इसमें सूर सिंह भी बता रहे हैं, सूर सिंह नहीं होगा, इसमें होगा अनूप सिंह। अच्छा, अनूप सिंह के बारे में जानकारी बातें करते हैं अपन। देखिए मित्रों, ये कौन होगा? राव अनूप सिंह होगा। राव अनूप सिंह की बात करें, औरंगजेब ने इसको दक्षिण अभियानों पर विजय के उपलक्ष्य में इसको माही मरातिब की उपाधि से सम्मानित किया। कौन सी? माही मरातिब की उपाधि से, फारसी उपाधि होती माही मरातिब। अरे सूर सिंह नहीं होगा इसमें, क्या सूर सिंह नहीं होगा, इसमें होगा राव अनूप सिंह। राव अनूप सिंह के बारे में बात करें तो बीकानेर चित्रकला का स्वर्णकाल माना जाता है इसी के समय, बीकानेर चित्रकला का स्वर्णकाल। तो बीकानेर चित्रकला का स्वर्णकाल किसके समय माना जाएगा? राव अनूप सिंह के समय। और ये क्या लाता है? लाहौर से और उस्ता कला के कलाकार लाता है। लाहौर से उस्ता कला के कलाकार लिख लेंगे इन सब के बारे में। लाहौर से उस्ता कला के कलाकार, लाहौर से उस्ता कला के और कलाकार लाया रुकनुद्दीन अली रजा, कलाकार, दो कलाकार, मतलब दो ही का नाम मिलता मुख्यतः, दो कलाकार लाए और उनका नाम क्या क्या मिलेगा? रुकनुद्दीन मिलेगा और अली रजा मिलेगा। रुकनुद्दीन एवं अली रजा, रुकनुद्दीन एवं अली रजा, ये जो दोनों कलाकार होंगे तो प्यारे मित्रों इन दोनों कलाकारों को लाता है और फिर यहां पर उस्ता कला का और क्या करता है, विकास करवाता है। और अपन बात करें तो जूनागढ़ दुर्ग में 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर बनवाया। जूनागढ़ दुर्ग में, कहां पर? जूनागढ़ दुर्ग कहां पर है? बीकानेर में। तो जूनागढ़ दुर्ग में 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर बनवाया, जहां पर एक शेर पर सवार गणेश जी है और उनका नाम बताएंगे मुझे, उनका नाम क्या होता है, उस शेर पर सवार गणेश जी को क्या कहा जाता है, फटाफट से कमेंट करके बताइए। सर स्क्रीनशॉट लेने देना, स्क्रीनशॉट का क्या ही करोगे टाबरो, आपको मिल जाएगा Samyak Civil Services के टेलीग्राम चैनल पर पूरी पूरी पीडीएफ ऐसे कैसे, आप तो पढ़िए बढ़िया तरीके से, पहले तो एक बार शेयर करके आओ तब तक फटाफट से। 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर, मैंने जो सवाल पूछा उसके बारे में बताइए।
तैतीस करोड़ देवी देवताओं का मंदिर कहां पर है? तो ये जूनागढ़ दुर्ग में। यहां पर इस मंदिर में एक और मंदिर है, खास बात है, यानी जिसको अपन बात करें शेर पर सवार गणेश जी, जिसको क्या बताया आपने? हेराम्ब गणपति अमन रजा ने बताया, बहुत बढ़िया। रुकनुद्दीन अली रजा, अच्छा हमने लिख दिया है, पहले ही लिख दिया है। इधर देखिए तैतीस करोड़ देव देवता का मंदिर, और यहां पर अपन देखें तो प्यारे मित्रों बताएंगे कौन बता रहा था, आप में से किसी ने बताया क्या? हेराम्ब गणेश जी। कौन होंगे? हेराम्ब गणपति। लीजिए भैया कौन होंगे? हेराम्ब गणपति। और हेराम्ब गणपति का मंदिर, और हेराम्ब गणपति क्या होगा? सिंह पर सवार गणेश जी। सिंह पर सवार गणेश जी का और मंदिर बनवाते हैं सिंह पर सवार गणेश जी। तो सिंह पर सवार गणेश जी कहां पर होंगे? ये होंगे बीकानेर दुर्ग में। ओके चलिए अगले सवाल की तरफ ले चलता हूं आपको। बहुत बढ़िया सा सिंपल सा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? लोक देवता प्रमुख स्थल मल्लीनाथ जी। अच्छा इसमें ऑप्शन ऑप्शन नहीं है। चलिए आज क्या था, मैंने थोड़ी लेट पीडीएफ भेजी इस चक्कर में, है ना। अच्छा सुरेंद्र चौधरी धन्यवाद, लोकेश सुमन सर जी पता नहीं क्या क्या करो। राजस्थान राजस्थान, इसमें बताइए आपको कौन सा गलत सा लग रहा है, गलत कौन लग रहा है वो बताइए। आ, युगम सुमेलित है, अच्छा असुमेलित है, बिल्कुल बिल्कुल ये असुमेलित है, असुमेलित है। मल्लीनाथ जी, आ, अच्छा आपने ऐसा कैसे बता दिया सुमेलित है? देखो एक क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है, एक बार रुको। मल्लीनाथ जी के अपन बात करें, प्रमुख स्थल तिलवाड़ा होगा, फिर समझ में आ जाएगा, अपन लिख लेते हैं। यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुई है। हड़बूजी, तो हड़बूजी अपन बात करें सुमेलित में तो अपन सही है, सही है, वो सुमेलित हो जाएगा। तो हड़बूजी का जो मंदिर है बेंगटी गांव फलोदी में, कल्ला जी का ये बिल्कुल सुमेलित ही होगा, तो ये सही पूछा है, हड़बूजी हो जाएगा। कल्ला जी की बात करें तो कल्ला जी भैया रनेला उदयपुर में, कहां पर? रनेला, और रनेला कहां पर है? उदयपुर में। सामलिया डूंगरपुर में। ओके, मेहा जी मांगलिया, तो बापणी गांव जोधपुर, कौन सा? बापिणी गांव, और बापिणी गांव कहां पर है? बापिणी गांव है जोधपुर। रनेला कहां पर है? उदयपुर। यहां पर इनके प्रमुख मंदिर हैं रनेला उदयपुर, तिलवाड़ा बाड़मेर, बाकी सभी असंगत है। तिलवाड़ा कहां पर होगा? बाड़मेर में। अच्छा आपसे एक सवाल पूछता हूं कि यहां पर कल्लाजी के मंदिरों में, कहां पर? कल्लाजी के मंदिरों में, मैंने एक सवाल पूछा, कल्लाजी के मंदिरों में जो इनके पुजारी होते हैं और वो क्या करते हैं, इलाज करते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है? तलवार से इलाज करते हैं। क्या करते हैं? तलवार से इलाज करते हैं, उनको क्या कहा जाता है बताएंगे मुझे। कल्लाजी के मंदिरों में तलवार से जो इलाज करते हैं पुजारी, उनको क्या कहा जाता है? अक्की कुमावत स्वागत हो भैया आपका। अच्छा मैं जोधपुर बेंगटी का हूं, बहुत बढ़िया है।
हेमंत कसाना, अच्छा, अरे हुआ क्या, अच्छा आज प्रोग्राम में लेट कैसे आए? अच्छा मतलब तुम जुड़ रहे थे पहले से, बहुत बढ़िया। रमेश गुज्जर धागी क्लास मस्त घनी लागे गुरुजी, तो शेयर करके आओ सारे बालक, ऐसा करो, देखो ऐसे मजा नहीं आ रहा आज, देखो आपके लिए स्पेशल है। और बालक कितने जुड़ रहे हैं आप, हंड्रेड के आसपास भी नहीं पहुंच रहे हो, तो मुझे फटाफट से एक बार सारे के सारे जो विद्यार्थी फटाफट से लेक्चर को शेयर करके आओ। मैं बैंक का हूं, बहुत बढ़िया। साका क्या होता है, साके भी बताएंगे आपको, ऑप्शन दे, ऑप्शन आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं, ठीक है। गणपत सिसोदिया, अब आप यहीं पर आ जाओ, डेली रोजाना रात्रि नौ बजे अपनी क्लास होती है, ओके। अब आप समझ गए मित्र, Samyak Civil Services ज्वाइन करिए आप। और कल्ला जी की अपन बात करें, पुजारी जो होगा, पुजारी को क्या कहा जाता है, किरणधारी कहेंगे। पुजारी को क्या कहेंगे, किरणधारी। और ये जो किरणधारी होता है तलवार से इलाज करता है, मतलब तलवार रखता है और सिर पर रख देता है और यूं मतलब इलाज कर देता है। किरणधारी तलवार से इलाज करता है, किससे करेंगे, तलवार से इलाज। लीजिए, तलवार से इलाज कौन करता है, तो तलवार से इलाज करता है किरणधारी। कौन करेगा, किरणधारी। बाकी सभी ठीक है। लीजिए अगला सवाल, पाशुपत संप्रदाय में लकुलीस को शिव का और कौन सा अंतिम अवतार माना गया है? शिव का एवं अंतिम अवतार माना गया है। पाशुपत संप्रदाय, कौन सा? पाशुपत संप्रदाय। संजय कुमार, अच्छा बताओ भाई, बताओ एक बार शेयर करो मित्रों, है ना, शेयर करके आइए फटाफट से। वेरी नाइस क्लास, अच्छा थैंक यू थैंक यू. कोई तैतीसवां अवतार बता रहा है, कोई <clears throat> कुछ बता रहा है, अट्ठाईसवें बालक बहुत बता रहे हैं, तो बहुत बढ़िया। ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, केशर पुत्र, आरती गुजर, नीता, आरती सैनी, पूजा साहा, सुरेंद्रा, अट्ठाईस बता रहे हो, बहुत बढ़िया। देखो मित्रों, जिन बच्चों ने अट्ठाईस अवतार बताया उनका बहुत बढ़िया है। पाशुपत संप्रदाय, पाशुपत संप्रदाय की अपन बातें करें तो भैया इनको एक संप्रदाय और कहा जाता है। कौन बताया गया इस संप्रदाय को? देखो लकुलीस संप्रदाय कहा जाता है, पाशुपत संप्रदाय या फिर लकुलीस संप्रदाय। कौन सा? लकुलीस संप्रदाय, दोनों एक ही नाम है। लकुलीस जी भी बोल देते हैं क्योंकि लकुलीस जी शिव के, के क्या रहे, शिव जी के अंतिम अवतार एवं अट्ठाईसवें अवतार थे। कौन से अवतार थे? अट्ठाईसवें अवतार थे, याद रख लेना। और इनके पाशुपत संप्रदाय की अपन बातें करें तो मित्रों मैं आपको कुछ बातें बता देता हूं। मंदिर कहां कहां पर है, अभी तक आपने एक ही मंदिर पढ़ा होगा, लेकिन हम और मंदिरों के बारे में चर्चा करेंगे। पहला मंदिर तो आपने पढ़ लिया, कौन सा मंदिर पढ़ा? लीजिए पहला मंदिर आपने पढ़ लिया, जैसे एकलिंगनाथ मंदिर। कौन सा? एकलिंगनाथ मंदिर। और एकलिंगनाथ मंदिर कहां पर हो जाएगा? ये एकलिंगनाथ मंदिर हो जाएगा उदयपुर। एकलिंगनाथ मंदिर कहां पर? उदयपुर। ओके, बिल्कुल ठीक बात है। दूसरा मंदिर, अच्छा ये जो मंदिर रहेगा इसमें और बता दूं कि मेवाड़ महाराणाओं के आराध्य होते हैं ये। क्या होंगे? मेवाड़ महाराणा इनके दीवान थे। मेवाड़ महाराणा के आराध्य कौन होंगे? तो ये समझ गए, मेवाड़ महाराणा के आराध्य होंगे, मेवाड़ महाराणा के आराध्य। ओके, अच्छा दूसरा मंदिर कहां पर है? तो ये हो जाएगा महामंडलेश्वर महादेव मंदिर। कौन सा? महामंडलेश्वर। लीजिए मित्रों, महामंडलेश्वर महादेव, महामंडलेश्वर मंदिर। और ये होगा अर्थुना बांसवाड़ा। कहां पर होगा? अर्थुना। और अर्थुना कहां पर है? बांसवाड़ा में। वहां पर महामंडलेश्वर महादेव मंदिर होता है, इन्हीं का मतलब इसी संप्रदाय का। तीसरा मंदिर अपन बात करें तो जालोर में होगा सुंदा माता मंदिर, उसके पास में और मंदिर है सुंदा माता मंदिर, जहां पर लकुलीश जी की प्रतिमा बताई। सुंदा माता मंदिर कहां पर है? जालोर में। और यहां पर क्या है? लकुलीश जी की प्रतिमा। क्या होगी? लकुलीश जी की प्रतिमा है, लकुलीश जी की प्रतिमा, लकुलीश जी की प्रतिमा। ओके, बात समझ में आ गई, कंप्लीट। हल्दी घाटी युद्ध में किसकी विजय हुई थी? अच्छा तुम ही बताओ, ये सवाल तुमसे ही है मित्र, बताओ। अच्छा आर एस वॉरियर 14 बैच से प्रणाम। बिल्कुल सुरेंद्रा, स्वागत है आपका। लिख लो इसको, बहुत बढ़िया सा सवाल है। और अगले सवाल की तरफ चलता हूं आपके पास। अच्छा ये साधु दंडधारी होते हैं, कभी आपसे पूछ ले कि दंडधारी और कौन होते हैं, तो ये लकुलीश जी दंडधारी थे, इसलिए इनके साधु क्या रखते हैं? दंड रखते हैं हाथ में, लाठी। और साथ में अपन बात करें तो दिन में शिव जी की अनेक बार पूजा की जाती है। क्या की जाती है? अनेक बार पूजा की जाती है। रमेश सिंह राजपुरोहित स्वागत है। तो इधर देखिए, ये अपन बात करें दंडधारी, बहुत बातें होगी। और अग्रअली का ध्यान मंजरी ग्रंथ, ध्यान मंजरी ग्रंथ किस संप्रदाय का प्रमुख ग्रंथ है? निम्बार्क संप्रदाय, रसिक संप्रदाय, वल्लभ संप्रदाय, रामानुज संप्रदाय। बताएंगे सर ये साका क्या होता है? अरे बच्चों हैं, आप डेली जुड़ा करो रोजाना रात्रि 9 बजे, तब आपको सारी सारी बातें पता पड़ेंगी। कभी जब युद्ध का क्वेश्चन आएगा तब भी बता दूंगा, लेकिन मोटे मोटे मैं बता देता हूं। प्राचीन समय में जब मुसलमान आक्रांता युद्ध करते थे और छल बल कपट के माध्यम से सारे प्रयास कर लेते थे, और कहीं ना कहीं उनकी ऐसा लगता था कि हाँ अब अपने को मौका मिल गया है जीतने का, तो उस वक्त राजपूत योद्धा जब अंतिम अवसर ऐसा होता था कि अब युद्ध में शायद विजय हो पाने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है, नगण्य है, तो उनके सामने समर्पण करने के बजाय और युद्ध क्षेत्र में केसरिया पगड़ी धारण करके युद्ध लड़ा करते थे, इसे कहा जाता था केसरिया। और अब महिलाएं जो होती थी वो कर लिया करती थी जोहर, यानी अग्निकुंड बना करके उसमें और कूदती थी, कूद जाया करती थी, यानी अपने आप को समर्पित कर दिया करती थी उन दुर्दांत आक्रमणकारियों से अपने आप को बचाने के लिए, अपने सतीत्व शील की रक्षा करने के लिए, तो वो होता था जोहर। और ये केसरिया और जोहर मिलकर के निर्माण करते थे एक साका का। किसका? साका। ओके, चलिए आपने क्या बताया इसमें? रसिक संप्रदाय, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। इधर देखिए रसिक संप्रदाय। अच्छा, रसिक संप्रदाय निकला किससे है? रसिक संप्रदाय वास्तव में, और ये जो रामानुज संप्रदाय का एक पार्ट होता है रामानंदी संप्रदाय, और रामानंदी संप्रदाय से निकला कौन सा? रसिक संप्रदाय। ये जो पहला जो रसिक संप्रदाय से पहले की जो मुख्य पीठ है, देखो रामानंदी संप्रदाय की राजस्थान में मुख्यतः दो पीठ हैं। पहली पीठ है गलताजी, दूसरी पीठ है अपने रेवासा सीकर। तो ये जो दूसरी पीठ होगी रेवासा सीकर में, इसकी जो पीठ होगी, पीठ कहां पर है? रेवासा सीकर। कहां पर होगी? रेवासा सीकर। लो भैया, रेवासा सीकर होगी। अच्छा, इस रेवासा सीकर वाले जो ध्यान मंजरी जिन्होंने ग्रंथ लिखा अग्र अली, इन अग्र अली का नाम क्या है, कौन बताएगा? बच्चा अक्की कुमावत, हल्दी घाटी युद्ध में किसकी विजय हुई थी? ऐसा करो, देखो अभी तुम्हारे लिए विस्तार से पढ़ाने के लिए, और आज देखो सम्यक अपना जन्मदिन भी मना रहा है, नवा स्थापना दिवस हम मना रहे हैं। आप सभी विद्यार्थी भी और इस खुशी में भागीदार बनिए। और इस अवसर पर आप सभी विद्यार्थियों के लिए 25% डिस्काउंट है, फ्लैट डिस्काउंट है। और आरएस प्री और PSI ऑनलाइन कोर्स और टेस्ट सीरीज पर विशेष उपहार है, 25% ऑफ है। यदि आप आरएस की तैयारी कर रहे हो और प्री की तैयारी करना चाहते हो और PSI की, तो आज यानी स्पेशल 15 फरवरी से 20 फरवरी तक स्पेशल आपके लिए सिर्फ 9000 रुपए में। और कोर्स है मित्रों, जो कोर्स 45,000 रुपीज का था, 25,000 रुपीज का था, ये स्पेशल ऑफर 25 यानी कंप्लीट 25% ऑफ करके, और ये आपके लिए सिर्फ 9000 रुपए का है मित्रों। तो आप सभी जो विद्यार्थी इस इंफॉर्मेशन को अपने और भी मित्रों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि बार बार में ऑफर आएगा नहीं। और फिर आप, क्योंकि लाइव बैच चल रहा है, लाइव जो ऑफलाइन क्लासेज है ना, उनसे अपने लाइव बैच चल रहे हैं। ओके, चलिए अगला सवाल। आपने बताया अग्रदास जी, बहुत बढ़िया। तो अग्र अली का वास्तव में नाम क्या होता है? अग्रदास जी होता है। अग्रदास जी का ग्रंथ कौन सा होगा? तो अग्रदास जी का ग्रंथ होता है ध्यान मंजरी। कौन सा रहेगा? ध्यान मंजरी। बात समझ में आ गई? तो लीजिए आगे हम चलते हैं। सर अग्रदास जी और अग्रसेन जी अलग अलग हैं क्या? बिल्कुल दोनों अलग अलग हैं। ओके, चलिए अगला सवाल देखिए। वैशाख कृष्ण तृतीया के दिन धींगा गणगौर और किस महाराणा के शासनकाल में शुरू हुई थी धींगा गणगौर? धींगा गणगौर की कहानी कुछ यूं चलती है मित्रों। एक बार होता है महाराणा, अब महाराणा जो भी होंगे आप खुद बताएंगे, ठीक है, हाँ आप खुद बताएंगे। तो प्यारे मित्रों होगा क्या सर, मेंस का क्या करेंगे फिर? सुगना सैनी, अभी तो देखो प्री वाले बच्चों के लिए ही ऑफर, आपके लिए स्पेशल देखो फाउंडेशन बैच अलग होता है, तो फाउंडेशन बैच स्पेशल बैच है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, अभी आर एस प्री और PSI के बैचेस के लिए स्पेशल ऑफर है। ओके।
सुनिए, तो मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर एक महाराणा होता है और महाराणा का राज, राज सिंह आप नाम बता रहे हैं, तो सुन ही लीजिए ये कहानी सुनिए। महाराणा राज सिंह की होती है और राज सिंह धींगा गणगौर के प्रचलन कैसे हुआ इसके बारे में हम कहानी सुनते हैं। महाराणा राज सिंह की रानियां थी और राज सिंह के बहुत सारी रानियां थी, आपने ये भी सुना है। राज सिंह और उन राजकुमारियों से भी विवाह कर लिया करते थे जिनसे औरंगजेब जबरन विवाह करना चाहता था। तो औरंगजेब को चिट्ठी पत्री भेज दी। राज सिंह देखता कि हाँ जी, व्हाट्सएप डीपी चेक करता, बोले ठीक है, हेलो हाय, बातें बातें होती। और राज सिंह जी क्या कर लेते, बोले औरंगजेब को क्या ही करना है, धूल चटानी है तो हम आ रहे हैं बारात लेकर के, आप तो राजकुमारी साहब तैयार हुई। और राजकुमारी विवाह की तैयारी करती, राज सिंह वहां पहुंचते, औरंगजेब अपनी सेना भेजता, राज सिंह युद्ध करते और राज सिंह की सेना औरंगजेब की सेना को बार बार धूल चटाती और राजकुमार से बहुत सारे विवाह कर लिए। इसी प्रकार से क्या होता है कि जो राज सिंह होंगे, कौन होंगे? राज सिंह होता है। एक समय की बात है, इनके खूब सारी रानियां थी, तो एक रानी इनसे नाराज हो गई। क्या हो गई? नाराज हो गई। अब राज सिंह की रानियां थी, रानी को भूल गए कई दिनों से। अचानक उनको याद आया कि अरे एक रानी है, उसको तो आजकल हम याद ही नहीं कर रहे। तब ये सोचते हैं, इनको याद आ गया कि लड़ाई हुई थी हमारी थोड़े दिनों पहले, और जब लड़ाई हुई तो बताओ क्या होगा। राज सिंह उससे मिलने जाते हैं, रानी को मनाने का प्रयास करते हैं। कुछ भी जैसे अपन बात करें, नौ लखा हार दिया होगा, कोई नौ लखा महल बनवाया होगा उनके लिए, कुछ भी बनवा दिया गया होगा। रानी खुश हुई, लेकिन रानी ने कहा कि देखो आपने मुझे अब मनाया, थोड़े दिन पहले मना लेते तो क्या हो जाता। बोले पहले क्या था? बोले अभी अभी देखो गणगौर का त्योहार गया। तो बोले गणगौर का त्योहार गया तो क्या हो गया, दोबारा से गणगौर मना लो, कभी मना लो। बोले गणगौर कब आती है? बोले तीज को। तो बोले अगली तीज को बना लो। बोले महाराणा जी ऐसे गणगौर नहीं आती है, स्पेशल तीज होती है। और वो गणगौर कौन सी होती है? वो वैशाख कृष्ण तृतीया वाली जो गणगौर थी, उससे पहले वाली गणगौर थी मित्रों। कौन सी? चैत्र शुक्ल तृतीया वाली। बोले इस दिन क्या होती है? फेमस गणगौर होती है। तो महाराणा ने बोला कि ठीक है, मैं मेवाड़ महाराणा राज सिंह और मुनादी करवाता हूं, घोषणा करवाता हूं कि पूरे राज्य में फैला दीजिए, अगली जो तीज आएगी और उसी दिन हम यहां पर गणगौर खेलेंगे। लोगों ने बड़ी उत्सुकता से इस खेल को लिया, गणगौर को, और बढ़िया तरीके से इसको धींगा मस्ती करते हुए, देंगा मस्ती जानते हो, देंगा मस्ती करते हुए क्या करते हैं, गणगौर खेलते हैं उसके बाद में, और धींगा गणगौर और मेवाड़ में प्रारंभ हुई। अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनिए, धींगा गंवर का मेला कहाँ का है? जोधपुर का प्रसिद्ध है। लेकिन धींगा गणगौर कहाँ की प्रसिद्ध है? ये मेवाड़ की प्रसिद्ध है, उदयपुर की। तो नोट लगा करके लिख लेंगे, धींगा गंवर का मेला कौन सा होगा? धींगा गंवर का मेला। धींगा गंवर का मेला कहाँ का होगा? ये होगा धींगा गंवर का मेला, इसी दिन होगा, और ये होगा जोधपुर का। कहाँ का? जोधपुर का। इसकी भी मजेदार कहानी है। प्राचीन जोधपुर में क्या होता है, मतलब पहले वाला जोधपुर, बहुत प्राचीन समय का जो जोधपुर है उसमें, मतलब मुख्य मारवाड़ में, मुख्य जो प्राचीन शहर है ना उसमें। तो यहां पर लड़कियां क्या करती हैं, तो पुलिस का वेश बनाएंगी, लाठी डंडे लेकर के बैठ जाएंगी। अब ऐसे लड़की जिनके विवाह नहीं हुआ वो उस कॉलोनी में जरूर जाएंगे, और जरूर जाएंगे तो वहां पर क्या खा के आएंगे, डंडा खा के आएंगे। अब जैसे देखो धींगा गंवर का मेला, इसको बेंतमार मेला भी बोलते हैं। कौन सा मेला? बेंतमार मेला। तो वहां पर वो बेंत खा करके आते हैं, और जैसे वो बेंत खा करके आएंगे तो यहां पर एक रिवाज होता है, और रिवाज कौन सा रहेगा कि अगली बार तक तो और सिट्टा सिक जाएगा। क्या ये सिट्टा सिक जाएगा, ब्याह हो जाएगा, बेत खाने से ब्याह हो जाता भैया। इसलिए अपन बात करें धींगा गंवर का मेला, ओके, जोधपुर में। लेकिन धींगा गणगौर कहां पर? उदयपुर में। धींगा गणगौर कहां पर? उदयपुर। ओके, तो चलिए हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अजमेर जिले का कौन सा स्थल और कोडामार होली हेतु प्रसिद्ध है? क्या बात है, बहुत बढ़िया सा सवाल है। कोडामार होली हेतु प्रसिद्ध है। ऐसा क्या कर रहे हो बच्चों, एक बार शेयर करके आओ अपने अपने स्टेटस पर। रोहन मीना, अनिकेत, तरुण सोनी। अच्छा तरुण, रीट का पेपर कित मिल रहा है? आएगा भाई तुम्हारे लिए 25-26 तारीख को आएगा। ओके सर, सब बातें कर रहे हैं। अच्छा टिंकू तुम भी आ गए। बिना अजमेर, बहुत बढ़िया। देखो मैं आज आपको कुछ होलियों के बारे में बताता हूं। होली आने वाली भी है और आपसे शायद सवाल भी पूछ ले, कहीं ना कहीं कोई तो सवाल पूछ लेगा। और होली के जब सवाल पूछ ले तो क्या बता के आ जाएंगे, और कोड़े तो कहां पर माने मारे जाएंगे? बिनाय अजमेर में। लेकिन ध्यान से सुनिए, अब लठ कहां पर मारे जाएंगे भैया? तो देखो कोड़ामार होली भिनाय, लेकिन लठमार होली कहां की होगी आपसे पूछूंगा मैं, आपसे नहीं पूछूंगा, बहुत वक्त लग जाएगा, मैं ही बता दूंगा। लठमार होली, एक अपन बात करें गीली होली, कौन सी? गीली होली। एक अपन बात करें बाल्टी मार होली, या फिर अपन बात करें डेकची मार होली, कौन सी? बाल्टी मार होली, या फिर इसी का नाम है डेकची मार होली, डोलची मार, डोलची होली, डेकची बोलते हैं, बाल्टी, डेकची, डोली होली, ओके, डेकची मार होली। और ये कहां की है तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। अच्छा कपड़ा फाड़ या फिर गाबा फाड़ होली, लो भैया गाबा फाड़ होली, गाबा फाड़ होली। एक अपन बात करेंगे राड रमन की होली, कौन सी? राड रमन होली। एक अपन बात करेंगे पत्थर मार होली, कौन सी? पत्थर मार होली, लीजिए पत्थर मार होली। और और भी बहुत सारी होलियां हैं। एक अपन बात कर लेंगे पत्थर मार होली होगी, गाबा फाड़ भी होगी। चलिए उसके बाद में देख लें, लठमार होली खेली जाएगी महावीर जी करौली। कहां पर? महावीर जी। और महावीर जी कहां पर होंगे? महावीर जी होंगे करौली, बिल्कुल ठीक बात है। और गीली होली कहां पर खेली जाएगी? करौली, गीली होली करौली। और बाल्टीमार बीकानेर, बाल्टीमार होली कहां पर? तो याद रखना बीकानेर की प्रसिद्ध बाल्टीमार होली। ओके, अच्छा और सुनिए, गाबा फाड़ होली कहां पर होगी? पुष्कर अजमेर में होगी मित्रों, है ना। बढ़िया गाबा फाड़ देते हैं, कपड़े फाड़ फाड़ करके, और क्या करते हैं, बोले हम भी ऐसे ही तुम भी ऐसे ही। ओके, पुष्कर अजमेर, गाबा फाड़ होली पुष्कर अजमेर। और राड रमन होली कहां पर होगी? ये याद रखना भीलोड़ा डूंगरपुर में। कहां पर होगी? भीलोड़ा। और भीलोड़ा कहां पर मित्रों? भीलोड़ा होगी डूंगरपुर में। इसमें क्या होता है कि भीलों के जो आपस में झुंड होते हैं उनके आपस में लड़ाई होती है, तो ये पत्थर मार मार के खेलते हैं, बोले ये ले ये ले, है ना, ऐसे। चलिए, तो राड रमन जो होली होगी इसको पत्थर मार होली भी बोलते हैं। कौन सी? पत्थर मार होली। अब देखो वास्तव में पत्थर मार होली कहां पर होती है? तो वास्तव में पत्थर मार होली होगी बाड़मेर में। ये कहां की प्रसिद्ध होगी? ये प्रसिद्ध अपने बाड़मेर की। कहां की प्रसिद्ध है? बाड़मेर की। कुछ होलियां और बच गई, जैसे देवर भाभी की होली। कौन सी? देवर भाभी होली। तो लो भैया, देवर भाभी की होली जो होगी ये कहां पर है? ब्यावर अजमेर की प्रसिद्ध है देवर भाभी की होली। और देवर भाभी होली अभी बातें कर लेंगे, लेकिन देवर भाभी होली होगी। अंगारों की होली भी होती है एक, कौन सी? अंगारों की होली। अंगारों की होली। और अंगारों की होली कहां पर होगी तो ये भी बता दो। तो अभी मैं ही बता देता हूं, तो हमें वक्त बहुत लगता है बताने में। तो देवर भाभी होली हो जाएगी ब्यावर। और ब्यावर कहां पर है? अजमेर, निश्चित तौर पर बिल्कुल सही बात है। और अंगारों की जो होली होगी, अंगारों की लालसोट दौसा, लालसोट दौसा एवं केकड़ी अजमेर। लालसोट दौसा होगा और केकड़ी अजमेर होगा। कौन सा स्थान होगा? केकड़ी। और केकड़ी कहां पर प्यारे मित्रों? केकड़ी है अपने अजमेर में, जहां पर अंगारों की होली खेली जाती है। कौन सी? अंगारों की होली। खींच लो भैया फोटो। ओके, फूलों की होली जयपुर गोविंद देव जी, बहुत बढ़िया। अच्छा देखो, अंगारों की होली आप कुछ बालक कतरियासर बीकानेर बता रहे हैं, नहीं मित्रों वहां पर नहीं होगी, याद रख लेना। वहां पर अग्नि नृत्य चलता है और आश्विन शुक्ल सप्तमी को नृत्य होता है। आप ठीक समझ रहे हो, फाल्गुन शुक्ल सप्तमी को भी होता है, क्योंकि वो वर्ष में तीन बार होता है। होली फूलों की गोविंद देव जी रहेगी। लो तो भैया गोविंद देव जी की फूलों की होली, और फूलों की होली अपन बात करें गोविंद देव जी, फूलों की होली गोविंद देव जी, गोविंद देव जी कौन सी हो जाएगी? गोविंद देव जी। लिख लिए, खींच लो, अब फोटो खींचो तुम तो पहले, सबसे पहला काम। ओके, आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ले चलता हूं। ऋषभदेव मेला कब वह कहां पर बढ़ता है? साइड हो गया था मैं, पहले साइड हो गया था, मुझे पता था बालक फोटो खींचेंगे। आइए अगले स्थान, अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं अपन। और ऋषभदेव मेला कब वह कहां पर आयोजित किया जाता है? धुले उदयपुर। और ये जो भी है आपके सामने बहुत सारे सवाल ऑप्शन है, बताएंगे। और ऐसे क्या कर रहे हो मित्रों, फटाफट से एक बार लेक्चर को लाइक करो। क्या फटाफट से लेक्चर को लाइक करो? देखो बहुत कम लाइक हो रहे हैं तुम्हारे, तो फटाफट से पहला काम तो लेक्चर को लाइक करो। चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। रोजाना रात्रि अपने नौ बजे क्लास होती है डेली। आपने क्या बताया? धुले उदयपुर, बहुत बढ़िया। आइए मित्रों, आप सभी बता रहे हैं धुले उदयपुर, तो निश्चित तौर पर सही होगा। चैत्र कृष्ण अष्टमी नवमी को धुले उदयपुर होगा। और ये जो ऋषभदेव जी यहाँ पर जो मेला लगता है, इस ऋषभदेव जी को भील क्या बोलते हैं? भील यहाँ पर केसर चढ़ाते हैं और भील इन्हें नाथ जी या काला जी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? नाथ जी, या फिर इनको बोलते हैं काला जी। नाथ जी या काला जी कहते हैं, काला जी कहते हैं। लो भैया, भील इन्हें नाथ जी या फिर क्या कहेंगे, काला जी कहते हैं। दूसरी अपन बातें करें तो यहां पर क्या चढ़ता है? केसर। तो लो भैया केसर, भील इनकी केसर पीकर झूठ नहीं बोलते हैं, केसर चढ़ता है। लो मित्रों, कल्ला जी के केसर और अफीम दोनों चढ़ता है, लेकिन इनके सिर्फ केसर चढ़ता है। भील इनकी केसर पीकर झूठ नहीं बोलते हैं, है ना। ऐसा होता ना कि वो यारा झूठ नहीं बोलना, तो ये सब यहां पर आकर के गाने बनाते हैं ऐसे। ओके, चैत्र अमावस्या के दिन विक्रमादित्य मेले का आयोजन और राजस्थान के किस जिले में किया जाता है? दौसा, करौली, पाली, उदयपुर, बताएंगे। अच्छा अनिकेत, अनिकेत पढ़ ले बेटा। गुड़िया नमस्ते, नमस्ते सभी बच्चों को नमस्ते। अफीम, अफीम क्या कर रहे हो अभी तुम लोग? डी अटक गए तुम लोग। केशर पुत्र ने बताया डी, अरे वाह। ममता चौधरी ने डी बताया, गुरतेज ने डी बताया, यो यो अक्की सिंह, एम एस धोनी, महेंद्र, अजय, अक्की, रणदीप, बहुत बढ़िया। लो मित्रों, उदयपुर कौन सी होगी? उदयपुर में विक्रमादित्य मेले का आयोजन कहां पर होता है? उदयपुर में होता है। कहां पर होता है? उदयपुर में होता है, ठीक है।
और प्यारे विद्यार्थी मित्रों, आप सभी के लिए स्पेशल ऑफर है आज, यानी 20 फरवरी तक स्पेशल ऑफर रहेगा। सम्यक अपना नौवां स्थापना दिवस मना रहा है, तो निश्चित तौर पर आप भी इस उत्सव में भागीदार हैं। आप सभी विद्यार्थियों को समर्पित संस्थान आपकी सफलताओं को निर्धारित करने के लिए अपने उच्च मानकों पर खरा उतरने वाला संस्थान सम्यक सिविल संस्था जयपुर, जो अपना स्थापना दिवस मना रहा है, इसी अवसर पर विद्यार्थियों की खुशी के लिए और विद्यार्थियों की सफलता में भागीदार बनने के लिए प्यारे मित्रों, आप सभी के लिए स्पेशल रूप से और 25% ऑफ के साथ आरएस प्री और PSI की सभी ऑनलाइन कोर्स और टेस्ट सीरीज पर स्पेशल छूट है। क्या स्पेशल छूट है? और अभी जो आरएस प्री और PSI का स्पेशल कोर्स है ये 9000 रुपए में है ओनली, है ना। ये 20 फरवरी तक रहेगा। उसके बाद में भैया आपका 25 या फिर 45,000 रुपए जो भी है आप जाकर के चेक कर लेंगे, आपको पता पड़ जाएगा, आपकी आंखें खुल जाएंगी, है ना। क्योंकि ऑफलाइन फीस है 95,000 रुपए और वो उसी कोर्स को हम बिल्कुल डायरेक्ट ऑनलाइन प्रोवाइड करवाते हैं। और ये आपके पड़ जाएगा, जैसे पहले तो, अ, 45,000 का पड़ता है, लेकिन अभी स्पेशल और ये 25% ऑफ के साथ आरएस प्री और PSI वाला, ठीक है, ये अभी आपके लिए स्पेशल 9000 रुपए में पड़ जाएगा। तो ओके, कोड यूज करना है सम्यक 25। करना क्या है, आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और सम्यक आईएएस एप्लीकेशन, कौन सा सम्यक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। और उसके बाद में सम्यक, अच्छा इसमें क्या है कि मैं थोड़ा सा यहाँ पे जैसे शब्दों का प्रयोग बड़ा सोच समझ करके कर रहा हूँ, क्योंकि ऑनलाइन का सिस्टम है तो इसमें जैसे शब्दों का सिस्टम करना पड़ता अपने को। और बहुत बालक, एक बालक बता रहा है, जो सफर अख्तियार करते हैं, जो सफर अख्तियार करते हैं वही मंजिलों को पार करते हैं, जो गिरकर भी उठने का हौसला रखे ऐसे मुसाफिरों का तो रास्ते भी इंतजार किया करते हैं, ऐसे मुसाफिरों का तो रास्ते भी इंतजार किया करते हैं। पीके प्रजापत बहुत बढ़िया भैया, क्या बहुत बढ़िया, अच्छा है। लीजिए, सहपलायन नामक विवाह की प्रथा, कौन सी? सहपलायन नामक विवाह की प्रथा और किस जनजाति में प्रचलित है? लड़के लड़की भागेंगे, दो चार दिन भाग करके वापस आ जाएंगे और घर वाले फिर उनके क्या करवा देंगे, ब्याह करवा देंगे। क्या करवा देते हैं? ब्याह करवा देते हैं। अच्छा बालिका है सर, गुर्जर गजराज, अच्छा कोई बात नहीं, सब बालक ही है मेरे लिए। ओके आइए इधर, मेंस का भी साथ में कराया करो कुसुम, मेंस का अलग है, ये अलग है, ये वेरी स्पेशल मिलेगा। मेरा तो एप्लीकेशन ही डाउनलोड नहीं हो रहा, तो आप ऐसा करो टेक्निकल टीम को कॉल करिए, सारी सारी जानकारी होंगी, क्योंकि आपका फोन भरा हुआ है मेमोरी से पहले, इसलिए नहीं हो रहा।
आपने बताया गरासिया गलत है। सहपलायन प्रथा तो भीलों में प्रचलन में है, किसमें है? भीलों में। सी जिन बच्चों ने बताया उनका बहुत बढ़िया जवाब है। और भीलों में प्रथा प्रचलित, सिंपल सवाल था, इसको मैं इसको यहीं पे छोड़ रहा हूं। भीलों की प्रथा है कौन सी? सहपलायन प्रथा। लड़का लड़की एक साथ जाएंगे, पांच सात दिन कहीं पर रहेंगे, उसके बाद घर आ जाएंगे और उसके बाद क्या करेंगे, लोग स्वीकृति दे देंगे, बोले ठीक है पंच पटेल, बोले ओके आपका ब्याह फिक्स हुआ, ठीक है, फिर घर वाले धूमधाम से ब्याह कर देते हैं, ऐसा होता है। और आदिवासी लोगों में प्रचलित लीला मौर्य संस्कार का संबंध किससे है? लीला मौर्य संस्कार का संबंध जन्म से, मृत्यु से, विवाह से, पुत्र के जन्म से। आदिवासी लोगों में प्रचलित लीला मौर्य संस्कार का संबंध बताएंगे इसमें। देखो आज मजा नहीं आ रहा, आपके लिए स्पेशल मैं क्लास लेके आया हूं। रमेश गुजर गुरु की कृपा से शिष्य बिना ग्रंथ पढ़े ही पंडित हो जाता है। कंटिन्यू रीडिंग, बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो हमेशा कहता हूं कि करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरिया उत जातते सिल पर पड़त निशान। तो बस वही है, विवाह से संबंधित है, बहुत बढ़िया। तो लीला मौर्य का संबंध किससे है? लीला मौर्य। अच्छा एक सवाल और पूछ लेता हूं, मोरनी मांडना बताओ, मोरनी मांडना कला का संबंध किस जनजाति से है? मोरनी मांडना कला का संबंध तो बताएंगे मुझे कमेंट्स करके, मोरनी मांडना कला का संबंध कौन सी जनजाति से? ऑप्शन दो, विवाह के समय है। अच्छा सुकूनी लाइफ, मीना जनजाति, बहुत बढ़िया, विवाह से संबंधित है मीणा जनजाति। अमन राजा सही बताया मित्र। तो लीजिए मीणा जनजाति, कौन सी जनजाति होगी? मीणा जनजाति, और मीणा जनजाति से होगा। और साथ में अपन बात करें विवाह से संबंधित है ये, कब है? विवाह, विवाह के अवसर पर। मोरनी मांडना एक कला होती है, मोर मांडती है वो महिलाएं। ओके, अगला सवाल देखिए, विवाह में सगुन के रूप में, विवाह में सगुन के रूप में दी जाने वाली सात सुपारी या फिर सिंगाड़ा कहलाती है। सूंज, पीठी, सात या फिर छाता, मतलब साता बताएंगे। अनिकेत बालक पढ़ ले, ओके, काफी बातें कर रहे हो तुम। ग्रासिया मोर को पवित्र मानते हैं, अच्छा बताओ रे। अच्छा इसमें साता बताया, यानी सात सुपारी या फिर सिंगाड़ा क्या कहलाता? साता कहलाता। निश्चित तौर पर देखो क्या होगा, साता कहलाता है। ओके, पीठी वीठी जानते हो? पीठी जैसे उपटन पीठी, तो ये पीठी ऐसे होता है उपटना। ओके, अगला सवाल देखिए, किस संस्कार के पश्चात ब्रह्मा ब्रह्मचार्य आश्रम की शुरुआत मानी जाती है? निश्चित तौर पर एक ऐसा संस्कार जो ब्रह्मचार्य आश्रम की शुरुआत करता है उनमें से, और ये आप बताएंगे विद्यारंभ, उपनयन, समावर्तन, चूड़ाकर्म। बताएंगे मित्रों इसमें से कौन सा है, फटाफट से बताएंगे। देखो विद्यारंभ कब होता था? अरे मोर बांदिया विवाह होता है वो, है ना, मोरिया बांदिया होता है, सही है, गरासिया जनजाति से संबंधित है। सर एलडीसी में आएंगे क्वेश्चन, बिल्कुल आ सकते हैं, है ना, निश्चित संभावना है। और आप लोग क्या बता रहे हैं? बी उपनयन संस्कार, निश्चित तौर पर उपनयन संस्कार। अब इनको सुन लो होते क्या क्या है। विद्यारंभ अपन बात करें बालक को उस जमाने में पांचवें वर्ष में, कौन से वर्ष में? पांचवें वर्ष में। अब जो भी है चार या पांच, निश्चित तौर पर एक डेट फिक्स कर दी गई है कि पांचवें वर्ष में। उपनयन संस्कार जानते हो क्या होता है? गुरु के समीप बैठ करके शिक्षा ग्रहण करना। क्या? शिक्षा ग्रहण करना। अरे Shiv Shakti, thank you thank you. उपनयन की बातें करें तो गुरु के समीप, गुरु के समीप बैठकर शिक्षा ग्रहण करना, बैठकर शिक्षा ग्रहण करना। लो मित्रों, गुरु के समीप बैठकर शिक्षा ग्रहण करना को क्या बोलेंगे? ये बोलेंगे अपन उपनयन संस्कार। क्या बोलेंगे? उपनयन। अब यही से किसकी शुरुआत हो जाती है? ब्रह्मचार्य आश्रम की शुरुआत हो जाती है। पहले बालक था, अब वो थोड़ा बड़ा हो गया, क्या हो गया? बड़ा हो गया, तो ब्रह्मचार्य आश्रम का पालन करता है। समावर्तन, जब शिक्षा की समाप्ति होगी, क्या होगी? शिक्षा समाप्ति। लो मित्रों, शिक्षा की जब समाप्ति होगी तब का होगा? शिक्षा समाप्ति। शिक्षा स्नातक हो जाता हो तो उसको स्नातक बोलते थे, शिक्षा समाप्ति, तो ये स्नातक हो जाया करता था, स्नातक। ओके, चूड़ाकर्म संस्कार, तो ये जड़ूला संस्कार होता है। क्या होता है? जड़ूला संस्कार। लो तो मित्रों चूड़ाकर्म संस्कार, इसको जड़ूला भी बोलते हैं। कौन सा? जड़ूला संस्कार भी बोलते हैं। कंप्लीट। तो इसमें आंसर कौन सा रहेगा? बी। तो बी आंसर इज राइट. और सोलह होते हैं, क्या? सोलह होते हैं। अच्छा, शर्ट में जेंटलमैन लगते हैं सर, तृप्ति मीहू, ऐसे क्या बताओ? अरे रोज शर्ट ही पहनते हैं हम, है ना, रोज शर्ट ही पहनते हैं। अब टी शर्ट कहाँ से पहने? ओके, वैसे भी टी शर्ट में बहुत कम पहनता हूं, वो तो जैसे पहननी पड़ी थी कई वर्षों तक। चलिए आइए आगे चलते हैं। सुनिए, इसमें अपन बातें करें, चूड़ाकर्म हो गया, जड़ूला, और मैं क्या बता रहा था आपको, कुछ बालक सोलह संस्कार, ये होते क्या, कितने संस्कार होते हैं? सोलह संस्कार। क्या होता है? सोलह संस्कार होता है। अगला सवाल है शासक की ओर से, बहुत बढ़िया, एक बार फिर से सवाल है, शासक की ओर से कृषक को कृषि कार्य करने हेतु दी जाने वाली भूमि क्या कहलाती थी? बताएंगे। शासन, जागीर, खालसा भूमि और भूमि की भूमि। बताएंगे मुझे फटाफट से, बहुत बढ़िया सा सवाल है। अच्छा, धीरे क्वेश्चन करवा रहे हैं, अरे आज तबीयत डाउन है।
हाँ जी, कैसे हो? आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है। खालसा भूमि जोधपुर, सूरज सिंह राणा, बहुत बढ़िया। आगे आगे मैं, है ना, बताया ना थोड़ी सी हल्की सी आज तबीयत डाउन है, इसलिए बालक जो पूछ रहे थे गुरुजी प्रोग्राम में लेट क्यों आए, इसलिए आया था। आज क्या था, सम्यक अपना स्थापना दिवस मना रहा था, बालक खूब रायता पी रहे थे, बढ़िया है ना, रायता और भंडारा था आज। क्या था? भंडारा था। लीजिए, आपने क्या बताया, ऑफलाइन पढ़, पढ़ना चाहें तो कितना फीस है? देखो हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए 85,000 है और इंग्लिश वालों के लिए 95 है। ओके सुनिए, और ये हो जाएगी अपने शासन माफी की भूमि, ये ब्राह्मणों को दान में दी जाती थी। किसको? ब्राह्मणों को। लो भैया, ब्राह्मणों को माफी की भूमि दी जाती थी, ब्राह्मणों को या फिर चारणों को, ब्राह्मणों को, चारणों को, मतलब चारण जाति को। ओके, जागीर की भूमि, भूम की भूमि, और इसमें से खालसा भूमि, कौन सा? खालसा भूमि। जो खालसा भूमि हुआ करती थी, ये खालसा भूमि और शासक की ओर से कृषक को कृषि कार्य करने हेतु दी जाती थी। कैसे? कृषक कार्य करने हेतु दी जाती थी। ठीक है, लीजिए आगे चलें, ऑफलाइन फीस बता दिया मैंने। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? बताएंगे। निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? सिर का आभूषण सांकली, गले का आभूषण तिमणिया, कमर का आभूषण बंगड़ी, हाथों का आभूषण मोखड़ी। बताएंगे। भंडारे में नहीं बुलाया। अच्छा देखो मेरी बात ध्यान से सुनिए, आप बालक बोल रहे हैं हमें भंडारे में बुलाया नहीं। देखो हमने कहा था कि जो बालक ऑनलाइन ऑफलाइन यानी ऑफलाइन किसी भी रूप से जुड़े होते हैं, क्या किसी भी रूप से जुड़े होते हैं, उनके लिए भंडारा होता है। तो आप आइए, आपका स्वागत है, फिर आप भी डेली भंडारे का आनंद लीजिए। ओके चलिए, महीने में मैं देखो दो बार भंडारा देख लिया है मैंने। ओके।
और इसमें क्या बताया, बंगड़ी हाथों में। आइए इसमें देखें सी, कमर का आभूषण थोड़ी होता है बंगड़ी, और गाना भी चलता है, बालिकाएं गाती रहती हैं, है ना। माने ल्या दो जी बाजूदार बंगड़ी, क्या माने ल्या दो जी बाजूदार बंगड़ी, सोनारी हंसली, है ना। तो ऐसे होता है, कमर का आभूषण नहीं होता बंगड़ी। बंगड़ी कहाँ का आभूषण होता है? बंगड़ी हाथ का आभूषण है। कहाँ का? हाथ का आभूषण। तो लिखिए मित्रों, बंगड़ी होगा हाथ का आभूषण, हाथ का आभूषण। ओके चलिए, हाथों का आभूषण मोखड़ी भी होती है। क्या होती है? मोखड़ी, मोखड़ी। ओके अगले सवाल की तरफ। गरासिया जनजाति के नृत्यों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा विकल्प गलत है? जवारा नृत्य होलिका दहन से पूर्व, गौर नृत्य गणगौर पर, और लूर नृत्य विवाह के अवसर पर, और मौर्य नृत्य आखेट से पहले। बताएंगे। कमर के करदनी बहुत सारे होते हैं कमर के, है ना। लोकगीत हो जाए, लोकगीत अब नहीं होते, लोकगीत अब क्लासों में होते ऑफलाइन में। ओके यहाँ नहीं होते। दिल दे देंगे सर अगर है, क्या कह रहे हो? वाह क्या खतरनाक सिंगर हो आप लोग, है ना। आ, सर जी माने बिगाड़े कोनी, माने आरएस बनानो है। बिल्कुल बिल्कुल, है ना। आओ तो डी बता रहे आप लोग, मौर्य नृत्य आखेट से पहले थोड़ी होता है, ये अपन बात करें विवाह से पहले होता है। कब होगा? विवाह से पहले। तो मतलब विवाह के अवसर पर ही होता है, विवाह से पहले तो उसमें क्या ही रहेगा, विवाह के अवसर पर। और ये नृत्य किया जाता है कौन सा? मौर्य नृत्य। जवार नृत्य होलिका के दहन से पूर्व होगा। महिला पुरुष मिलकर के क्या करेंगे, फसल जो होती है, जो कि जो बालियां होती है उन बालियों को निकाल करके और क्या करते हैं, और अपन बातें करें जवारा नृत्य करते हैं, जिनको जवारा बोलते हैं। अर्जुन जयपुर आगे बालक तुम बताओ, इतने दिन बाद कौन आता रे? किशनगढ़ की श्रीमती फलकूबाई ने किस नृत्य को लोकप्रिय बनाने में अद्वितीय योगदान दिया? गुजरों का चरी नृत्य, रतवई नृत्य, शिकारी नृत्य, रणबाजा नृत्य। बताओ मित्रों। मौर्य विवाह पर होता है। अच्छा बगड़ी बोला है, ओके ओके, वीआईपी बिश्नोई। अच्छा इसमें बताओ, हरीश, जोगेश, सोमो, जेठाराम, ए बता रहे हो आप लोग। गुर्जरों का चरी नृत्य, बिल्कुल सही बात है, गुर्जरों का चरी नृत्य किशनगढ़।
और किशनगढ़ कहां पर है प्यारे मित्रों? किशनगढ़ हो जाएगा अपने अजमेर में। और जहां पर गुजरों का चरी नृत्य होता है, अपने सिर पर सात मटकियां या चरिया रख करके ऊपरी मटकी में कपास के बीज जला करके डांस करती है। और इसके देखो एक तो है फलकूबाई, कौन सी हो जाएगी? फलकूबाई। एक हो जाएगी अपने सुनीता रावत, महिला प्रधान नृत्य होता है सुनीता रावत। पुरुष भी होता है जैसे मोहन सिंह होता है, गोवर्धन सिंह होता है। रतबई नृत्य किसका होता है? रतबई, रतबई अपन बात कर महिलाएं करेंगी, कौन करेंगी? महिलाएं करेंगी, ओके। लेकिन किसका होगा? मेव जाति का। रणबाजा नृत्य कौन करेंगे? पुरुष करेंगे। कौन करेंगे? पुरुष करेंगे। और ये किसका होगा? मेव जाति का। अच्छा, शिकारी नृत्य किसका होगा? कौन सा शिकारी नृत्य बताएंगे मुझे फटाफट से, कमेंट करके बताओ। <clears throat> सविता, हम चरी को चाकू बोलते हो? अच्छा, मैंने जो पूछा वो बताएंगे। इसको मैं भी चिपका दिया, बहुत बढ़िया, ये तो मैंने खुद ने बता दिया, आप क्या बता रहे हो? सहरिया, अमन, बहुत बढ़िया। इधर देखो शिकारी नृत्य हो जाएगा सहरिया जाति का, किसका हो जाएगा? सहरिया का। और कौन करेंगे? पुरुष करेंगे निश्चित तौर पर। सहरिया को कौन करेंगे? पुरुष। तो लोबिया पुरुष करेंगे। और ये कौन सी जाति का होगा? सहरिया जाति का होगा। कौन सी जाति का? सहरिया। कंप्लीट। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट, प्रसिद्ध नर्तक बिरजू महाराज व सतारा देवी किस नृत्य के प्रमुख कलाकार हैं? घूमर, कालबेलिया, कथकली, कथक। अरे शिव शक्ति थैंक यू मित्र, थैंक यू. ऐसा कुछ नहीं है, कैमरा है यहाँ पे पांच लाख रुपए का, सात लाख रुपए का होता है जब भी बोर्ड बनाते हैं, है ना। इसलिए तो ऑनलाइन शिक्षा दूर दूर तक जा रही है, है ना। तो वो अपने को दिखाता है, ऐसे चमका करके दिखाता है, ऐसे मतलब मुझे फेयर लवली लगाने की कोई आवश्यकता ही नहीं होती है, जो भी है ना लगाते हैं आप जो क्रीम्स वगैरह, तो ये कैमरा मुझे ऐसे चकाचक दिखाता है बिल्कुल। तो ये जो कैमरा है, कैमरे का कमाल और कुछ भी नहीं है जीवन में। सुनिए, प्रसिद्ध नर्तक बिरजू महाराज और ये सारे कथक से संबंधित है। किससे? कथक से संबंधित है। ओके, तो आइए, कथक का जो आदिम घराना होगा ये कौन सा हो जाएगा? आदिम घराना। अच्छा, मुझे कथक के वाद्य यंत्र बता दो। आदिम घराना हो जाएगा जयपुर। कौन सा हो जाएगा? जयपुर। इसको प्राचीन घराना भी बोलते हैं। नवीन घराना कहाँ का होगा? तो नवीन घराना हो जाएगा लखनऊ। <clears throat> कथक के और भी बहुत घराने हैं। नवीन घराना होगा अपने लखनऊ। कौन सा होगा? लखनऊ। लीजिए मित्रों, लखनऊ होगा। जयपुर घराने के कौन होंगे? भानुजी महाराज। यहाँ के कौन होंगे? भानुजी महाराज। और ये बिरजू महाराज कौन से घराने से थे? ये लखनऊ घराने से थे। कौन से? लखनऊ घराने से।
लो भैया, ये कौन से घराने से थे? लखनऊ घराना, बिरजू महाराज। बात समझ में आ गई? चले हम आगे चलते हैं। और जयपुर, मैंने जो वाद्य यंत्र पूछा वो तो आपने बताया नहीं, क्या क्या होता है, वाद्य यंत्र कौन कौन से होते हैं? इसका मतलब आप रेगुलर नहीं जुड़ते। ओके हाउ समझ गयो, समझो ही नहीं तुम, है ना। फिर लवली, अरे झांझ का क्या करेंगे रे टावरेश में? झांझ, झांझ शेखावटी के कच्ची घोड़ी नृत्य में काम में ली जाती है झांझ। बताओ टाबर यूं ही चिपका रहे हैं कुछ भी है। झांझ, वाह बहुत बढ़िया। हेलो सर, मैं मोटाराम जाखड़। मंजिल क्या है, रास्ता क्या है, Rajendra Sir का क्रीम से वास्ता क्या है। वाह रोहन मीना, क्या बात है, है ना। टाबर बड़े खटकेदार आते हैं। चलो ये तुम्हारे लिए क्वेश्चन बन गया, इसके बाद यंत्र बताओ, क्योंकि जो तुम्हें नहीं आता इसको, इस सवाल को पूछने के लिए कल आपको आना पड़ेगा, ठीक है। इस सवाल के जवाब जानने के लिए कल आपको आना पड़ेगा, समझ गए। ढोल मंजीरा चिपका दो, कुछ भी चिपका दो, बहुत सारे वाद्य यंत्र होते हैं। मैं लगभग नब्बे वाद्य यंत्र करवाता हूं जब भी पढ़ाता हूं, है ना, नब्बे वाद्य यंत्र। अब चिपका दो, सारे चिपका दो, ढोल मंजीरा तासा सब कुछ चिपका दो। आइए, मैं नहीं बताऊंगा, मैं कल बताऊंगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल, निम्न को सम्मिलित करेंगे। राजस्थान की प्राचीनतम रचना, अच्छा, और राजस्थान का प्रथम नाटक, राजस्थान की प्रथम कहानी, आधुनिक राजस्थान की प्रथम काव्यकृति, बताओ मित्रों। और ऑप्शन थोड़ा सा आगे है तो आप खुद ही थोड़ा, मतलब ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा हो गया था इसलिए टाइपिस्ट ने इसको थोड़ा इधर उधर कर दिया है ना। अच्छा गूगल कर लोगे, ये भी बढ़िया है। इकतारा कुछ भी चिपकाओ, अब तो तंदूरा भी चिपका दो। बताओ, मैंने गूगल बोला, मोबाइल को सुन गया गूगल, ये नाटक कर रहा है इधर, है ना। आपने क्या बताया? आरएस सिलेक्शन के लिए कोचिंग जरूरी है क्या? देखो ऑफलाइन पढ़ोगे आप, सेल्फ स्टडी भी कर सकते हो, लेकिन उसमें वक्त बहुत लग जाएगा। इसलिए टीचर्स क्या होते हैं कि जैसे आ, मेरी बात ध्यान से सुनिए, आप इनको पढ़ने के लिए राजस्थान की प्राचीनतम रचना किसने लिखी और ये आपको नहीं पता होगा, आप किताबों में ढूंढोगे। मैं लेकिन तुरंत बता दूंगा, भरतेश्वर बाहुबली घोर ने लिखी, यानी ये भरतेश्वर बाहुबली घोर है, वज्रसेन सूरी की रचना होती है। और राजस्थान का प्रथम नाटक और राजस्थान की प्रथम कहानी, तो प्रथम नाटक अपन बात करें तो भैया ये हो जाएगा केसर विलास, और प्रथम कहानी विश्रांत प्रवास होगी। आधुनिक राजस्थान की प्रथम काव्यकृति कौन सी? बादली हो जाएगी, मैं समझा रहा हूं थोड़ा सा। और ये हो जाएगी चंद्र सिंह ब्रिकाली लिखता है विश्रांत प्रभास, और केशव विलास शिवचंद्र भरतिया लिखता है, है ना। तो मैंने ये तीन मिनट में बता दिया, तुम इनको ढूंढोगे नब्बे दिन लग जाएंगे, है ना, ऐसा होता है। तो इसलिए क्या होता है कि टीचर जो उन्होंने अब तक संग्रहित किया है वो आपको कुछ वक्त में बता देता है। क्या कुछ वक्त में बता देता है, ऐसा होता है। बाकी तुम खुद भी सेल्फ स्टडी करके भी पढ़ सकते हो और सेल्फ स्टडी करने से बनता है, लेकिन तुम्हारे पास वक्त है कि हाँ मैं तीन साल तो पहले पढ़ लूंगा सेल्फ स्टडी और उसके बाद में, क्योंकि सेल्फ स्टडी उन बच्चों के लिए ठीक होती है और सेल्फ स्टडी वो करते हैं। कोचिंग कहीं ना कहीं एक माध्यम होता है सफलता का, ठीक है। आ, अगर आप बीएससी बीए कर रहे होते उस समय पढ़ लेते तब तो ठीक था, है ना, या फिर बारहवीं बारहवीं अच्छे से पढ़ लेते तो बढ़िया था। अब जैसे तुम मुंडी धो करके अब शुरू करते हो, जब आपने कंपटीशन ही शुरू किया है बीएससी बीए करने के बाद, और फिर यदि आप सोचते हो कि हम तो सेल्फ करेंगे तो थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग जाएगा, फिर आपको बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। इसलिए मेरे बात ध्यान से सुनिए, आपकी इच्छाओं पर निर्भर करता है कि आप क्या करते हैं फिर, ठीक है। मैं दोनों चीजें बता रहा हूं, ना ही तो मेरे कहने से आप कोचिंग कर पाएंगे, ना ही कुछ और कर पाएंगे, वो आपका खुद का फैसला होता है। पर मैं थोड़ा सा बता रहा हूं कि होता क्या है वास्तव में। अच्छा, केसर कुमार, हाँ जी, good evening, good evening, good evening. Captain Kesar Kumar, retired from army, the age of 49, regularly taking your valuable class. वाह, आपका बहुत बहुत धन्यवाद फौजी साहब, स्वागत है रोजाना रात्रि 9 बजे। देखो अब विद्यार्थियों, आप फौजी साहब भी अपनी क्लास ले रहे हैं तो आप सभी विद्यार्थियों की भी जिम्मेदारी बनती है इस क्लास को डेली ज्वाइन किया करें। ध्यान से सुनिए, राजस्थान की प्राचीनतम और कृति कौन सी हो जाएगी? भरतेश्वर बाहुबली गौर। राजस्थान का प्रथम नाटक ये हो जाएगा विश्राम विश्रांत प्रवास। राजस्थान की प्रथम कहानी केसर विलास। और आधुनिक राजस्थान की प्रथम काव्य कृति बादली होगी। बादली की रचना किसने की? चंद्र सिंह बिरकाली ने। किसने? चंद्र सिंह बिरकाली ने। मैंने अभी दो चार दिन पहले बादली कविता सुनाई भी थी आपको, चंद्र सिंह बिरकाली ने की थी। ओके, ये जो दोनों होंगे विश्रांत प्रवास और केसर विलास, ये कौन करता है? शिवचंद्र भरतिया। कौन करेंगे मित्रों? शिवचंद्र भरतिया। और शिवचंद्र भरतिया की रचना कौन सी हो जाएगी? अपने हो जाएगी बादली, मतलब ये विश्रांत हो रही है। भरतेश्वर बाहुबली घोर किसकी हो जाएगी? ये हो जाएगी वज्रसेन सूरी की। किसकी? वज्रसेन सूरी। लो मित्रों, वज्रसेन सूरी की हो जाएगी। ओके, अच्छा, भरतेश्वर बाहुबली रास जो होता है वो किसकी रचना होती है? वहां पर अपन बातें करें तो वज्रसेन सूरी नहीं आएगा, सालीभद्र सूरी आएगा। ग्यारह सौ चौरासी एग्जैक्ट डेट मिलता है, मतलब उस तिथि अंकित है, लेकिन उससे प्राचीन ये है। ओके, इस प्रकार से राजस्थान की प्राचीनतम रचना, बात समझ में आ गई। अच्छा, इनको सुमेलित करना था, जैसे जैसे कर लो, मैंने कर दिया है। और इसका अब क्या ही करना है अपने को। रूपायन संस्थान जोधपुर का मुख्य कार्य क्या था? और महिला एवं बाल विकास, नारी सशक्तिकरण विकास, राजस्थानी लोक कला मंडल का कलाओं का संरक्षण, और बताएंगे रूपायन संस्थान। और रूपायन संस्थान कहां पर है मैं बता देता हूं तब तक। बोरुंदा कहां पर होगा? ये होगा बोरुंदा। और बोरुंदा कहां पर है? जोधपुर में। अब इसके संस्थापक कौन कौन है? तो संस्थापकों के नाम बता देता हूं बोरुंदा में। और बोरुंदा में होगा तो बोरुंदा में संस्थापक भी मिलेंगे। बोरुंदा कहां पर है? जोधपुर। और संस्थापकों के नाम बताता हूं मैं। कोमल कोठारी, कौन होंगे? कोमल कोठारी। विजयदान देथा संस्थापक। तो अपन बात करें मुख्य तो होंगे कोमल कोठारी।
कोमल कोठारी। लो भैया कोमल कोठारी हो गए। विजयदान देथा हो गए, विजयदान देथा, विजयदान देथा, ओके। देवीलाल सामर, इस प्रकार से मिलता है। बात समझ में आ गई। बोरुंदा जोधपुर, कोमल कोठारी, इसमें लिख तो नहीं रखा कहीं पे? हाँ ठीक है, फिर तुम बता रहे हो, बहुत बढ़िया बात है। ये राजस्थानी लोक कलाओं का संरक्षण, संकलन व उन्नयन करना, यानी उनको और आगे बढ़ाना, रूपायन संस्थान का काम होता है। क्या होता है? रूपायन संस्थान का काम होता है। कंप्लीट। अगले पे चलते हैं अपन। और कोमल कोठारी, कोमल कोठारी कौन है? कोमल कोठारी एक व्यक्ति है, महिला नहीं है, ठीक है, याद रखना, कभी आप कुछ और ही बता दो। हप्पी चौधरी सर मैं आपको कब से ढूंढ रही हूं, आज क्लास मिली है, चलो अच्छा है, शुक्र है मिल तो गई है ना, और इसलिए आपको क्लास मिल गई तो और भी खुशी की बात है। आप सम्यक से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए, और बहुत सारे जो विद्यार्थी जुड़ रहे हैं बाद में भी लेक्चर को देख रहे हैं, मैं बता दूं सम्यक अपना नवा स्थापना दिवस मना रहा है और इस अवसर पर सभी कोर्सेज पर 25% बिल्कुल फ्लैट डिस्काउंट है। क्या? बिल्कुल फ्लैट डिस्काउंट है। तो आप सब विद्यार्थी आरएस प्री और PSI की जो कोर्स परचेज करना चाहे उनके लिए ऑफर है वैलिड 15 फरवरी से 20 फरवरी तक, याद रख लेना, ठीक है। तो कोड यूज करना है सम्यक 25, लेकिन उससे पहले आपको करना क्या होगा, एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, सम्यक आईएएस एप्लीकेशन, ओके। तो चलिए मित्रों, अपने उन विद्यार्थी मित्रों को बता दूं और मैं डायरेक्ट बता दूं, कंप्लीट 9000 रुपए का और ये आपका कोर्स रहेगा RAS PSI के सभी ऑनलाइन कोर्सेज पर, ओनली स्पेशल 20 फरवरी तक, उसके बाद नहीं मिलेगा, उसके बाद वापस 45 के आसपास हो जाएगा 1000। अगला सवाल देखो कितना बढ़िया सा सवाल है और सुमेलित करना है मित्रों, मेवाड़ शैली के और निम्न चित्रों को सुमेलित करेंगे। रसिकाष्टक, रागमाला का सेट, गीत गोविंद, बिहारी सतसई, बता दीजिए इसमें। गीता रेगर, अर्जुन पूजा, साहा, अर्जुन, डोरेमोन, सुगना, क्या करो? अरे बादला, तुम भी टावरो बड़ी अजीब बातें करते हो। बादला, बादला क्या है? बादला अपन बात करें जोधपुर में, और एक पानी पीने का एक बर्तन होता है जस्ते का, मतलब बोतल होती है पानी की, उसको बादला बोलते हैं। अब बोलोगे बादली क्या है? बादली तो एक रचना है, बादली एक रचना है, है ना, ये बादली एक रचना है, कविता है। ये क्या है? कविता है। तुमने बादला बादली समझ लिया, बोल बादली कहाँ की है सर, बादली कहाँ की होगी? खतरनाक टाबर हो रहे। बताओ इसमें कितने रह रहे हैं सर भी, बहुत सारे क्वेश्चंस है, स्पेशल क्लास है तो क्वेश्चंस भी स्पेशल ही होंगे।
बताइए। गीत गोविंद जयदेव, अरे सुनिए, रसिकाष्टक पंडित भीखम सिंह और रागमाला का सेट नासिरुद्दीन, है ना? कौन लिखेगा? नासिरुद्दीन लिखेगा। नासिरुद्दीन किसका चित्रकार था मुझे तो ये बता दो आप लोग। ओके, गीत गोविंद मनोहर, अच्छा ये बालक कोई जयदेव बता रहा है, मैं समझ पा रहा हूं क्या कह रहे हो तुम लोग, है ना। गीत गोविंद एक ग्रंथ होता है। इधर देखो, ये जो है सारे के सारे ग्रंथ हैं, और ग्रंथ देखो चित्र है, ये ग्रंथ चित्रित है, चित्रित ग्रंथ है मित्रों। ये क्या है? ये सारे के सारे चित्रित ग्रंथ है। अपने को और लिखना चाहिए था, आपने इनको ग्रंथ लिखा समझ लिया, आपकी कोई गलती नहीं है। ये चित्रित ग्रंथ है। जैसे मान लीजिए मेरे पास कोई पुस्तक हो इधर, मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे मेरे पास ये पुस्तक है, ठीक है, तो इसमें मैंने पहले पन्ने पर ये कुछ चित्र लिखा, गीत गोविंद में जो चित्र होंगे तो उनको पहले पन्ने पर लिखा, उसके बाद में यहाँ पर लिखा, यहाँ पर लिखा, तो ऐसे पूरा पूरा एक ग्रंथ बन गया। क्या बन गया? पूरा का पूरा एक ग्रंथ बन गया है, ठीक है ना। ऐसा होता है ग्रंथ। बाकी एक सिर्फ चित्र होगा तो एक ये फोटो बना देंगे और बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, ऐसा होता है। नासिरुद्दीन अमर सिंह, अच्छा महाराणा अमर सिंह, क्या बात है। अच्छा बात आपकी तब ठीक है जब रागमाला का चित्रण हो, लेकिन मैंने सिर्फ ये पूछा है, है ना, मैंने ये पूछा है कि ये किसके समय और दरबारी चित्रकार थे, किसने नहीं बताया। अमर सिंह क्यों बता रहे हो जबकि इन्होंने ढोला मारू की रचना कर दी थी, और किसके समय? महाराणा अमर सिंह के पिता मेवाड़ केसरी हिंदुआ सूरज, है ना, उनके समय। अब सोच लो आप लोग। सुनिए, ये सारे के सारे जो है बिहारी सतसई वगैरह सब के सब सेट है। ये गीत गोविंद, बिहारी सतसई, जगन्नाथ, बिल्कुल एबीसीडी सुमिलित है इसमें। महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान, दरबारी चित्रकार थे ये। क्या दरबारी चित्रकार थे, याद रख लेना। उनका पुत्र होता है महाराणा अमर सिंह, तो उनके दौरान तो इन्होंने लिखा रागमाला, लेकिन नासिरुद्दीन ने अपन बात करें तो बताओ किसके समय? महाराणा प्रताप के समय ढोला मारू का चित्रण किया था। तो थोड़ा सा मैं बता देता हूं, रागमाला का जो सेट था और ये 1605 में, कब की बात है? 1605 ईस्वी में, महाराणा अमर सिंह के समय, महाराणा अमर सिंह के समय, महाराणा अमर सिंह फर्स्ट के समय, किसके समय? महाराणा अमर सिंह फर्स्ट के समय। उसके बाद में देखिए नसीरुद्दीन जो होता है, कौन? नसीरुद्दीन जो होता है, इसने ढोला मारू का चित्रण किया पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में, ढोला मारू। और ढोला मारू की अपन बात करें पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में महाराणा प्रताप के समय। कौन होंगे? महाराणा प्रताप। तो महाराणा प्रताप के समय, महाराणा प्रताप के समय। अच्छा, कल आपसे एक स्पेशल सवाल पूछूंगा मैं इससे, क्योंकि जो दोनों चित्रित ग्रंथ है कहीं ना कहीं लग रहा है, कोई तो राष्ट्रीय संग्रहालय में लग रहा है, कोई कहीं पर लग रहा है, है ना, कोई दिल्ली संग्रहालय में लग रहा है, वहां वहां पे। अच्छा, कभी कल्लोल कहाँ दिख गया रे तुम्हें? वो धोला ढोला मारूरा दुहा उसकी रचना है, तुम्हें कभी कल्लोल कहाँ दिख गया? इसमें बताओ किशनगढ़ शैली के संबंध में असत्य कथन है। किशनगढ़ शैली के संबंध में असत्य कथन है मित्रों, बताएंगे मुझे किशनगढ़ शैली के संबंध में असत्य है। फटाफट से कमेंट्स करके बताएंगे किशनगढ़ शैली के संबंध में असत्य है, बता दीजिए। रोहित मीणा सत्तावन अट्ठावन, न्यू दिल्ली, ढोला मारू चित्र। अच्छा सुनो मित्रों, बता दो आपसे मैंने जो पूछा है फटाफट से बताइए। और देखो ऐसे मजा नहीं आ रहा तो एक बार सारे के सारे विद्यार्थी मित्र लेक्चर को लाइक करिए फटाफट से। ओके, सी भित्ति चित्र शेखावाटी, क्या बात है, समझ गए, बड़े समझदार बालक हो आप लोग। इधर देखिए भित्ति चित्र व राग रागिनी चित्रण इस शैली की प्रमुख विशेषता है। देखो भित्ति चित्रण वास्तव में और कहाँ का है? शेखावाटी की प्रमुख विशेषता है। कहाँ की विशेषता है? शेखावाटी की। कंप्लीट। अच्छा ये माइक चेंज कर लेते हैं अपन। ओके आगे अब चालू। ओके देखो किशनगढ़ शैली के संबंध में असत्य कथन कौन सा है और आप क्या बता रहे हैं? सारे सारे भित्ति चित्रण। इस शैली पर कांगड़ा शैली और कश्मीरी शैली का प्रभाव पड़ा है, बिल्कुल, इसलिए यानी कागजों पर सर्वाधिक चित्रण हुआ। तो काका का मैं ऐसे ही थोड़ी बोलता हूं किशनगढ़ में बनी ठनी काकी आप बोल सकते हो क्या? बनी ठनी काकी क्यों बोलेंगे? क्योंकि कांगड़ा शैली का प्रभाव पड़ता है। दूसरा अपन बात करें कागजी शैली है, कश्मीरी शैली है, ऐसे आप बोल सकते हो। किशनगढ़ी तो काकी होगी। ये कागजी शैली यानी सर्वाधिक कागजों पर इसका क्या हुआ है चित्रण, इसलिए कागजी शैली बोलते हैं। ओके, तो इस शैली में वल्लभीय अद्वैतवाद के चरमवाद की अभिव्यक्ति हुई है। मतलब सीधा भाषा में ये कहना चाह रहा है कि वल्लभ संप्रदाय का इस पर प्रभाव पड़ता है। कौन सा?
वल्लभ संप्रदाय का और इसमें क्या पड़ रहा है, प्रभाव पड़ रहा है। अद्वैत का मतलब कि सिर्फ ईश्वर है, बाकी लोग ऐसा समझते हैं कि मैं ईश्वर को जानता हूं, परम ब्रह्मा को जानता हूं, तो कुछ नहीं जानता, है ना। तो सिर्फ इसमें ईश्वर की बातें की गई है। मतलब यहां पर देखो किशनगढ़ शैली में वल्लभ संप्रदाय से सर्वाधिक चित्रण बने हैं, मतलब, और नाथ द्वारा शैली से भी वल्लभ संप्रदाय के चित्रण बने हैं। याद रखना, वल्लभ संप्रदाय का सर्वाधिक प्रभाव कौन सी शैली पर दिखता है? नाथ द्वारा शैली पर। कौन सी पर? नाथ द्वारा शैली पर। लेकिन किशनगढ़ शैली पर भी दिखता है, क्योंकि किशनगढ़ के जो सावंत सिंह होते हैं उन्होंने वल्लभ संप्रदाय से दीक्षित होकर के अपना नाम क्या रख लिया था? नागरीदास नाम रख लिया था। क्या? नागरीदास नाम रख लिया था। <coughs> तो इसलिए यह होगा नारी आकृति में खंजन पक्षी के समान नयन। आप देखो खंजन पक्षी मतलब थोड़ा तिरछा कटीला ऐसे आप देख सकते हैं। लेकिन अपन बात करें मीनाक्षी आंखें होंगी, कैसी होंगी? मछली जैसी आंखें। तो मेवाड़ में भी होती है मछली आंखें और यहां पर भी खंजन जैसी आंखें होती है। तो इसको आप लिख सकते हैं। वैसे कई बार खंजन दे देता, कई बार नहीं देता। धनुषाकार भ्रुकुटी होती, मैंने बोला तिरछी आंखें, क्या तिरछी आंखें। सुकोमल हाथ में एक दो अर्धमुकुलित कमल की कलियां तथा नारी सुलभ लावण्य दर्शनीय है, बिल्कुल सही है। किशनगढ़ शैली की कौन होगी? बनी ठणी। लो मित्रों कौन हो जाएगी? बनी ठणी हो जाएगी। अगले सवाल की तरफ, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? ये क्वेश्चन को थोड़ा ज्यादा उसमें रह गया मिड साइज में, तो थोड़ा इसको और बड़ा कर लेते हैं, अब समझ में आ जाएगा, दिख जाएगा आपको। बनी ठणी का मतलब आभूषण से लदी सजी धजी महिला, बिल्कुल। भारत की मोनालिसा किसने कहा? एरिक डिक्सन ने कहा था। किसने? एरिक डिक्सन ने। फैयाज अली और एरिक डिक्सन ने खोजा था इसको सर्वप्रथम। विष्णु प्रिया, अच्छा बताओ, मुगल व दक्षिण शैली से प्रभावित बीकानेर शैली, बिल्कुल है। कांगड़ा शैली और ब्रज साहित्य से प्रभावित किशनगढ़ शैली, बिल्कुल सही है। अलवर शैली से प्रभावित उनियारा शैली, अच्छा। और ईरानी, मुगल और राजस्थानी विशेषता जयपुर शैली से प्रभावित अलवर शैली, बात ठीक है। और इसमें सी ऑप्शन आपने यदि बताया तो ठीक है, ए बी सी। लो मित्रों वन टू थ्री और फोर, तो अब बताओ कौन सा होगा? अलवर शैली से प्रभावित उनियारा शैली, बिल्कुल गलत है, क्योंकि उनियारा शैली तो किससे प्रभावित होती है? उनियारा शैली जो होती है, उनियारा शैली, और ये किससे प्रभावित होगी? ये उनियारा शैली हो जाएगी ढूंढाड़ एवं बूंदी शैली से प्रभावित है। ढूंढाड़ एवं बूंदी शैली से प्रभावित, बूंदी शैली से प्रभावित, ढूंढाड़ एवं बूंदी शैली से प्रभावित होगी। ओके, चलिए अगले सवाल की तरफ देखें। चंदू जी का घड़ा तथा बोडीगामा स्थान, चंदू जी का घड़ा तथा बोडीगामा स्थान, चंदू जी का घड़ा बांसवाड़ा और बांसवाड़ा तथा बोडीगामा डूंगरपुर। कौन सा? बोडीगामा डूंगरपुर स्थान, और किसके लिए प्रसिद्ध है मित्रों? बताएंगे। जाजम छपाई के लिए, तीर कमान निर्माण के लिए, कुंदन कला के लिए। जाजम, आजम, जाजम आपने सुना होगा। टोंक में है ये उनियारा।
रोहित मीना, हाँ भैया अच्छे सवाल हैं, बहुत बढ़िया। तीर कमान निर्माण के लिए, अच्छा आजम जाजम कहाँ की प्रसिद्ध है बताएंगे मुझे? आजम और जाजम तीर कमान निर्माण के लिए बिल्कुल ठीक है। मीनाकारी कहाँ की और कुंदन कला कहाँ की, ये दोनों हो जाएंगे जयपुर के। कहाँ के हो जाएंगे? जयपुर के, ठीक है। सोने के आभूषणों पर रंग चढ़ना <clears throat> मीनाकारी, और कुंदन कला यानी जो सोने के आभूषणों पर रतन जड़ना को कहा जाएगा क्या? कुंदन कला। लेकिन आप बताएंगे जाजम छपाई के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तीर कमान तो हो गया, लक्ष्मी, गुरतेज, विधि, अक्की। चित्तौड़गढ़ में कौन सा स्थान है? मैंने चित्तौड़गढ़ नहीं पूछा। आकोला चित्तौड़गढ़ के शरपुत्र ने बताया। आकोला बाड़मेर, अरे वाह, ऐसा कैसे कर सकते हो टाबरो? आकोला चित्तौड़गढ़, वहां की अपन बात कर, मलीर प्रिंट और अजरक प्रिंट होती है बाड़मेर की, ठीक है। लीजिए sir ji, I am living in Uniara. अच्छा ऐसे क्या, आरएस लेवल के क्वेश्चन लाया करो। ये क्वेश्चन तो आरएस के ही हैं बच्चों, पिछले वाले जो क्वेश्चन थे यही तो छोटा क्वेश्चन है। आकोला चित्तौड़गढ़ कौन सा हो जाएगा? आकोला, और आकोला हो जाएगा चित्तौड़। आकोला कहां पर है? आकोला हो जाएगा चित्तौड़गढ़। चलिए अगले सवाल की तरफ। और निम्नलिखित में से कौन सी घटना को महात्मा गांधी ने डायर के करते से दुगना विभत्सव कांड कहा था? बताएंगे, डायर के करते से दुगना विभत्सव कांड कहा था। सागर वर्मा, तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी बालक। का यो यो गीता और क्या बता रहा है? आजम जाजम एक ही है क्या? नहीं, आजम और जाजम दोनों अलग अलग होती है। जाजम होती है जैसे कि आपने सुना होगा कि एक ही जाजम पर सब राजपूत राजा आकर के बैठ गए, एक ही जाजम पर आकर के सब लोग बैठ गए, तो जाजम का मतलब थोड़ा दरी पट्टी टाइप का सा होता है। लेकिन आजम होते हैं आदिवासी महिलाओं के घाघरे। ओके सुनिए, नीमूचाण घटना मई 1925, 14 मई 1925 की घटना होती है। और इस घटना को और गांधी जी ने क्या कहा था? डायर के करते से दुगना विभत्सव कांड कहा था। डायर के करते से क्या कहा था? दुगना विभत्सव कांड किसने कहा था? तो ये कहते हैं, बताइए कौन? महात्मा गांधी कहेंगे। कौन कहेंगे? महात्मा गांधी। अच्छा, किसमें कहा था ये भी बता दो, क्या ये किसमें कहा था ये भी कमेंट्स करके फटाफट से बताएंगे। बताओ बालको। जो विद्यार्थी नए जुड़ रहे हैं, बाद में देख रहे हैं, उनको मैं बता दूं, रोजाना रात्रि अपनी 9 बजे क्लास होती है, डेली रात्रि 9 बजे। तो आप सभी विद्यार्थी डेली जुड़ा करें, आनंद लिया करें क्लास का। बहुत बढ़िया। यंग इंडिया न्यूज़पेपर में सुनिए, तो नीमूचाणा घटना को यंग इंडिया न्यूज़पेपर में, यंग इंडिया न्यूज़पेपर में यंग इंडिया न्यूज़पेपर में कहा, यंग इंडिया न्यूज़पेपर में। और सुनिए मित्रों, इन्होंने डायर के करते से दुगना विभत्स तो बताई, साथ में इन्होंने बताया दोहरी डायर शाही। कौन सी बताया? दोहरी डायर शाही भी बताई, दोहरी डायर शाही। तो किसने कहा? गांधी जी ने कहा था दोहरी डायर शाही। कौन सी? दोहरी डायर शाही। समझ गए? चलिए, यंग इंडिया बुक में समाचार पत्र होता है वो, है ना, न्यूज़पेपर। मैंने थोड़ा इंग्लिश में लिख दिया, समझ जाना टाबरो। अच्छा, निम्नलिखित में से गलत युग्म की पहचान कीजिए। करौली प्रजामंडल, अलवर प्रजामंडल, सिरोही प्रजामंडल, बूंदी प्रजामंडल, बताएंगे इसमें। दोहरी डायर शाही भी कहा है। मीना कुमारी मीना, अलवर किसान, young India, Gandhi ji. Sir BA final वाले भी आरएस दे सकते हैं क्या? बिल्कुल दे सकते हैं, नो प्रॉब्लम। दिन में क्लास नहीं होती है। राज तिलकर, राजस्थान का जनरल डायर, बिल्कुल छाजू सिंह, वो यही होता है। आरएस प्री के ऑनलाइन कोर्स में आप भी पढ़ाओगे क्या? बिल्कुल। रमेश गुजर नहीं। बूंदी का नैनूराम, देखो बूंदी प्रजामंडल का नैनूराम कौन सा टावर बता रहे रे? हाँ, कांतिलाल का नाम सुना होगा, नित्यानंद नागर का नाम सुना होगा, और एक तो इससे भी ज्यादा और सुना होगा, ऋषिदत्त मेहता। सुन गए? माणिक्यलाल वर्मा कहां से था? माणिक्यलाल वर्मा होता है मेवाड़। कहां का? मेवाड़ प्रजामंडल का संस्थापक। और बूंदी प्रजामंडल का तो अपन बात करें बूंदी ऋषिदत्त मेहता, कौन हो जाएगा? ऋषिदत्त मेहता, ऋषिदत्त मेहता होगा। अन्य नाम और पूछ ले तो अपन बात करें कांतिलाल, कांतिलाल चौथानी नहीं करना है, कांतिलाल चौथानी हो जाएगा किशनगढ़ का। और ये होगा नित्यानंद नागर, नित्यानंद नागर। ये सारे के सारे होंगे मित्रों, जिसमें से ऋषिदत्त मेहता इंपॉर्टेंट। बात समझ में आ गई? चौथानी नहीं है, कांतिलाल चौथानी किशनगढ़ का हो जाएगा। बूंदी प्रजामंडल कौन सा? बूंदी प्रजामंडल। एक दिन मैंने पढ़ाई थी आपको ट्रिक्स, है ना, बूंदी ऋषि अलहरी कौन कुशल भंवर की धोक, समझ गए थे सारे के सारे। दूसरी ट्रिक और थी, जय कपूर मामे से गुप्त बात करना, जो भंवर कर त्रिलोक गए। कहां पर गए? भंवर कर त्रिलोक गए। नानूराम कहां था? नानूराम कोटा, पंडित नैनूराम शर्मा, हाड़ौती प्रजामंडल और कोटा प्रजामंडल। ओके, चलिए। अच्छा, करौली प्रजामंडल की स्थापना त्रिलोकचंद्र माथुर, अलवर प्रजामंडल की स्थापना हरिनारायण शर्मा, सिरोही प्रजामंडल की गोकुलबाई भट्ट करता है। कौन करता है? गोकुलबाई भट्ट। वास्तव में सिरोही प्रजामंडल की दो बार स्थापना होती है। क्या होती है? दो बार स्थापना होती है। एक बार अपन बात करें गुजरात में हुई, ठीक है, ऐसा होता है। अगले सवाल की तरफ चलें।
बिजोलिया आंदोलन का पट्टाक्षेप किसके नेतृत्व में? मतलब ये समाप्ति, पट्टाक्षेप का मतलब समझ गए, समाप्ति। अब जैसे कुछ अंग्रेजी वाले बालक जुड़ते हैं तो उनके पट्टाक्षेप हो गया उनका भी, है ना, ये सवाल आते ही ये उनका पट्टाक्षेप हो गया। अच्छा, ये ताना मौसी, ताना मौसी ने, अब तूने सुबह नहीं लगाया मित्र, अक्की सुबह लगाना चाहिए था। सुबह ताना मौसी ने पाबू बाबा से कहा अब तुम घी शक्कर को बिना मुंह से खाओ। ये सुशिर वादंत्रों की टिक, सु से सुबह, सु से सुशिर बताएंगे इसमें। सेठ जमुनालाल, रामनारायण चौधरी, हरिभाऊ उपाध्याय और माणिक्यलाल बताएंगे। अच्छा, समझ में नहीं आया मतलब बच्चों को, है ना, आइए मैं बता देता हूं। अरे पट्टा छेप, इधर देखो, बिजोलिया आंदोलन कब से चला था? अट्ठारह सौ सत्तानवे से और उन्नीस सौ इकतालीस तक। विश्व का सबसे लंबा चलने वाला जो किसान आंदोलन होगा ये कौन सा होगा? बिजोलिया किसान आंदोलन। कौन सा होगा? बिजोलिया किसान आंदोलन होगा मित्रों। तो आइए मैं आपको बता देता हूं। और माणिक्यलाल वर्मा होंगे। कौन होंगे? माणिक्यलाल वर्मा। देखो सारे के सारे दे रखे इसने, सेठ जमुनालाल चौधरी यानी जमुनालाल बजाज, रामनारायण चौधरी, हरिभाऊ उपाध्याय। तो मैं बता दूं, गांधी जी ने अपन बात करें तीसरा चरण होता है। कौन सा चरण होता है? तीसरा चरण होता है। तो ये जो तीसरा चरण होता है, अच्छा नरेश कुमार बैरवा, सेठ जमनालाल बजाज बता रहा हूं, नहीं रे मित्रों, तीसरा चरण जो होगा उस चरण में उन्नीस सौ तेईस से उन्नीस सौ इकतालीस तक चलता है ये चरण। और इस चरण में देखो अब तेईस से इकतालीस तक चल रहा है, तो जाहिर सी बात है कोई एक आदमी इतने दिन तक कैसे और किसी आंदोलन को संभाल सकता है? नहीं। तो इसमें बहुत सारे लोग आए। गांधी जी ने भेजा सेठ जमनालाल बजाज को। जमनालाल जी बजाज के पास वैसे टाइम नहीं था, इन्होंने बोले यार रामनारायण जी आप संभाल लो। रामनारायण जी के पास भी ज्यादा वक्त रहा नहीं, तो इसलिए अपन बात करें तो हरिभाऊ उपाध्याय जी को संभाला दिया। हरिभाऊ उपाध्याय भी थक गए तो माणिक्यलाल वर्मा संभालते। इसलिए अपन बात करें अंत में कौन होता है? माणिक्यलाल वर्मा। कौन होता है? माणिक्यलाल वर्मा। आपने नोटिस किया होगा उन्नीस सौ अड़तीस की बात होती है तो उन्नीस सौ अड़तीस अड़तीस आते आते कौन आ जाता है? माणिक्यलाल वर्मा का प्रभाव बढ़ने लग जाता है। उन्नीस सौ इकतालीस में फिर मेवाड़ प्रजामंडल आदि वादि कई सारी घटनाएं होती है, प्रथम अधिवेशन अधिवेशन। तो अपन ये कुछ बातें याद आ रही हैं, तो ये कहीं ना कहीं माणिक्यलाल वर्मा से संबंधित चीजें हैं। अब देखो जब भी हम तीसरा चरण पढ़ाते हैं तो तीसरे चरण के मुख्य नेता होते हैं सारे के सारे। पहले चरण के जो बच्चे लिख रहे हैं ना साधु सीताराम दास, तो बिल्कुल साधु राम साधु सीताराम दास होता है। लेकिन दूसरे चरण का कौन होता है? देखो साधु सीताराम दास, ब्रह्मदेव, फतेहकरण चारण, ये तीनों पहले चरण में होता है, ठीक है। और एक अपन बात करें प्रेमचंद भील भी होता है पहले चरण में। दूसरे में विजय सिंह पथिक होता है, अकेला पथिक होता है। लेकिन तीसरे चरण में तीन चार पांच लोग मिलकर के और काफी दिनों तक चला रहे हैं। आगे बात समझ में, ऐसा होता है। अगला सवाल, नानजी और ठाकरी पटेल। नानजी पटेल और ठाकरी पटेल किस आंदोलन से संबंधित है? बिजोलिया, अलवर और बेंगू और मेव किसान आंदोलन बताएंगे मित्रों।
रोहित मीना बिल्कुल सही है। आंखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं है, यही वक्त है कुछ कर गुजरने का, इसे यूं ही खोना नहीं है, इसे यूं ही खोना नहीं है। ओके चलिए आगे चलते हैं। नानजी पटेल और ठाकरे पटेल बिजोले किसान आंदोलन से, बिल्कुल बिल्कुल बिजोले किसान आंदोलन से। ये अपनी चिट्ठी पत्री ले जाकर के किसको देते हैं? मेवाड़ महाराणा, और बताइए फतेह सिंह को या भोपाल सिंह को बताएंगे? तो मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह के पास जाते हैं ये लोग, क्योंकि पहले चरण से संबंधित है। और पहला चरण कब से कब तक था? अठारह सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ चौदह तक, इसलिए मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह, मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह, मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह को और शिकायत करते हैं, शिकायत करते हैं। मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह को क्या करते हैं? शिकायत करते हैं। बात समझ में आ गई? अच्छा, मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह ने यहां पर दूत कौन सा भेजा था जिसने यहां पर इस आंदोलन की जांच की थी? बताएंगे फटाफट से बताओ। एक दूत भेजता है, क्या भेजता है? एक दूत भेजता है। लखाराम बिल्कुल ठीक बात है। और देखो तुम लोग बहुत कम जुड़ रहे हो, ऐसा मत करो, कम से कम फटाफट से एक बार लेक्चर को लाइक कर दो, ये कुछ आप वो भी कर दीजिए, क्या बोलते हैं, शेयर भी करो। अठारह सौ सत्तानवे से चौदह बल्कि बहुत डिस्टर्ब हो रहा है। बूंदी नहीं बताया, होलैंड वोलैंड नहीं, अरे कुछ याद आया नहीं आया? मतलब तुम्हारे लिए हर क्वेश्चन ऐसा होता है कि जिसको मैं, अच्छा आपकी क्लास डेली लेती हूँ, मुझे कमेंट करना पसंद नहीं है, ओके आप चुपचाप पढ़ लिया करो सीसीटीवी बन के। तो होलैंड हालैंड नहीं होता, हामिद नामक दूत होता है। कौन होता है? हामिद नामक दूत जांच करने के लिए भेजा था। आया कुछ याद? नहीं आया। तो सुनिए, ये अपन बात करें, हामिद नामक दूत भेजा शिकायत जांच करने के लिए, और क्या भेजा? हामिद नामक दूत भेजा था, हामिद नामक दूत भेजा, दूत हामिद नामक जांच अधिकारी होता है, इसको क्या ही बोल देंगे? हामिद नामक जांच अधिकारी होता है, हामिद नामक जांच अधिकारी। बात समझ आई? आ गया याद या नहीं आया? सर जी PSI ऑफलाइन फी बताओ। PSI की ऑफलाइन फी और थर्टी फाइव है मित्र, है ना, आरएस की एटी फाइव है। और डूंगर जी व जवाहर जी किस जिले के थे? डूंगर जी व जवाहर जी किस जिले के? जयपुर, जोधपुर, सीकर, अजमेर। हाँ हामिद हुसैन है। अब मैंने हुसैन नहीं लगाया तब तो तुम्हें याद आ गया है ना, जब तक अभी तक तुमने कुछ नहीं बताया। हामिद हुसैन भी लगाओ सर, आहू याद रख लो, हाहू, हामिद हुसैन।
मीना गीत, गीता अक्की, आरजे इक्कीस, मोनी शर्मा, गुड्डी यादव, सीकर। अच्छा बिल्कुल, देखो ये सीकर के बाठोट पाटोदा गांव के निवासी थे। एक गांव होता है बाठोट और एक गांव होता है पाटोदा। कौन सा होगा? पाटोदा। तो बाठोट पाटोदा गांव के निवासी कौन होंगे? डूंगर जी और जवाहर जी होते हैं। कौन होता है? डूंगर जी जवाहर जी। इनके वास्तव में नाम क्या होंगे? इसका नाम होता है बलजी और इसका नाम क्या होगा? भूरजी होगा। ये दोनों क्या थे मित्रों? चाचा भतीजा। कौन थे? चाचा। लो मित्रों ये था चाचा और ये कौन था? भतीजा था। चाचा और भतीजा था, ये चाचा था और ये भतीजा था, ठीक है। उसके बाद में देखें इनको कहा जाता है राजस्थान का रॉबिन हुड। क्या कहेंगे? राजस्थान का रॉबिन हुड कहा जाता है। क्या बोलेंगे? राजस्थान का रॉबिन हुड। और साथ में अपन बातें करें तो बताइए क्या कहेंगे? राजस्थान का रॉबिन हुड कही देंगे। और एक और कहा जाता है अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लोक देवता। अट्ठारह सौ सत्तावन के क्रांति की क्रांति के लोक देवता की क्रांति के लोक देवता कौन होंगे? तो ये हो जाएंगे अपने डूंगर जी जवाहर जी। अच्छा, डूंगर जी को कौन सी जेल में कैद रखा गया था? आगरा जेल में। कौन सी जेल में? आगरा जेल में। इन्होंने एक छावनी लूटी थी। कौन सी छावनी? इन्होंने नसीराबाद छावनी को लूटा। कौन सी छावनी को? नसीराबाद छावनी लूटा। लो मित्रों, नसीराबाद छावनी को लूटा था, नसीराबाद छावनी को लूटा। ओके कंप्लीट। अच्छा, बलजी व भूरजी आगरा में। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन कोटा की अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? कुशाल सिंह, जयदयाल, नंद किशोर, नबी शेर खान। बताएंगे इसमें, बताओ। आंसर नहीं आ रहा है क्या आपको? ये कौन बालक जुड़ा है? अच्छा, आदित्य पारासर आ गए बच्चा तुम, बहुत बढ़िया, स्वागत है। ऐसे क्या आठ बजे स्टार्ट करो, आठ बजे फ्री नहीं होता है।
मेहराब खा, जयदयाल खा, किसने बताया? गीता ने, जावेद अहमद, आरती सैनी, मनु, और कौन कौन बता रहा है? बहुत बढ़िया, समझ गए सारे बालक। आइए इधर बता दें, ये निम्नलिखित में से कौन कोटा में अठारह सत्तावन की क्रांति का नेता था? तो जयदयाल होता है। कौन होता है? जयदयाल। मेहराब खा, कौन होगा? मेहराब खा। तो मेहराब खा, जयदयाल, ये सारे के सारे कौन होंगे मित्रों? ये कोटा में अठारह सत्तावन की क्रांति के और नेता होते हैं। मनु, हम भी न्यू स्टूडेंट, आपके स्वागत है मित्रों, सभी का बच्चों का स्वागत है। रोजाना रात्रि अपनी नौ बजे क्लास होती है, डेली जुड़ा करो। ओके बालक, हाँ सभी बालक और बालिकाएं, इसका हार्दिक स्वागत है। अगला सवाल, फ्रेस्को बुर्नो चित्रण विद्या को अन्य किस नाम से भी पुकारा जाता है? अरायस पद्धति, पणा पद्धति, आलागिला पद्धति, उक्त सभी। देखो आप सभी विद्यार्थी लेक्चर को लाइक करिए फटाफट से, है ना, फटाफट से लेक्चर को लाइक्स करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए फटाफट से, क्योंकि रोजाना रात्रि अपनी नौ बजे क्लास होती है, है ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। बाद में क्या मिली थी? फांसी दी गई थी इनको। प्रभुदयाल, हेलो, बिल्कुल। अरायस पद्धति सिर्फ एक ही चिपकाओगे या सारे के सारे नहीं चिपकाओगे? सारे चिपकाने हैं, ध्यान से सुनिए। फ्रेस्को बुर्नो चित्र पद्धति जो होती है, ये विद्या पद्धति होती है, चित्रण विद्या, इसको किस नाम से? अरायस पद्धति भी बोलेंगे, पणा। और पणा पद्धति कहां पर बोलते हैं? पणा बोला जाता है इसको शेखावाटी में। पणा कहां पर बोलेंगे? शेखावाटी में। आला गीला पद्धति, तो पणा नाम एक ही है सारे सारे, आला गीला पद्धति, अरायस पद्धति, फ्रेस्को बुर्नो पद्धति, उक्त सभी। अगर उसको सुखा दिया जाएगा फ्रेस्को सेको हो जाएगा। अगर अपन बात करें वैसे सिंपल करेंगे तो फ्रेस्को नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। सर आर एस प्री के लाइव टेस्ट देते हो क्या, प्लीज बताइए। बिल्कुल बिल्कुल टेस्ट हम देते हैं आपको। ओके सुनिए, अभी बताएंगे आपको टेस्ट वेस्ट के बारे में। अच्छा, भित्ति चित्रों के लिए विख्यात बूंदी की चित्रशाला का निर्माण और किस शासक ने करवाया था? राव राजा सुरजन सिंह, राव राजा उम्मेद सिंह, राव राजा विष्णु सिंह, राव राजा शत्रुशाल सिंह। बताएंगे बूंदी की चित्रशाला का निर्माण, चित्रशाला का निर्माण बताएंगे। अच्छा आदित्य, तुम बाद में देख लिया करो बालक क्लास को। लाइव टेस्ट देते हो क्या? बिल्कुल बिल्कुल, आपके लिए देखो आरएस प्री और PSI की टेस्ट सीरीज शुरू हो चुकी है। आप सम्यक आईएएस एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और वहां से आप टेस्ट सीरीज को परचेज कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं, ऑफलाइन आकर के भी दे सकते हैं। ओके।
जीत निश्चित है सर, रीट एग्जाम है उसका भी कुछ करो। देखो ये जो क्वेश्चन है रीट में भी आएंगे कहीं ना कहीं, और मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि रीट वाले विद्यार्थियों को भी काम आए, क्योंकि इसमें रीट के बहुत सारे बालक से है ना, तो याद रख लेना। शत्रुशाल नहीं होगा इसमें। देखो जहां पर मैंने एक चीज लगाई है, जहां पर चित्र आ जाए वहां पर शत्रु नहीं है, त्रय नहीं है, त्रय, त्रय नहीं है। बी किसने बताया? दीक्षा मीणा ने, बहुत बढ़िया। केसर पुत्र ने बी बताया, लेखाराम ने बी बताया, बहुत बढ़िया। तो याद रख लेना शत्रुशाल नहीं है। कैसे नहीं है तो सुनिए, राव राजा उम्मेद सिंह और क्या बनाएगा? चित्रशाला। राव राजा शत्रुशाल क्या बनाएगा बताओ? राव राजा उम्मेद शत्रुशाल क्या बनाएगा? रंगशाला बनाता है। क्या बनाएगा? रंगशाला। अच्छा उम्मेद सिंह नहीं है, सच्ची में नहीं है? कैसे कैसे बालक, और थोड़ा पढ़ लिया करो रे डाबरो। चित्रशाला का निर्माण राव राजा उम्मेद सिंह करवाता है, राव राजा शत्रुशाल नहीं करवाता है। तारागढ़ दुर्ग में शत्रुशाल भित्ति चित्रों के लिए। रंग महल का निर्माण शत्रुशाल आ गया, लेखाराम ने लिख दिया। अरे अमन बेटा पढ़ ले तू, है ना, पढ़ ले। अगला सवाल देखो, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? असंगत पूछा है, बताइए। रामगोपाल विजयवर्गीय सवाई माधोपुर, भूर सिंह शेखावत बीकानेर, गोवर्धनलाल बाबा राजसमंद, कृपाल सिंह शेखावत अलवर। देखो थोड़ा सा मैं बता देता हूं, क्या हो गया? बूंदी के गणगौर नहीं बनाते, आड़ा ले डूबो गणगौर। <clears throat> बिल्कुल शत्रुशाल नहीं होगा। इसमें क्या बताया? कृपाल सिंह शेखावत अलवर, बहुत बढ़िया। ये कृपाल सिंह शेखावत कहां से थे? सीकर से। और सीकर में भी कहां से थे? सीकर में थे मऊ। और मऊ कहां पर पड़ता है? मऊ पड़ता अपने सीकर में। मऊ कहां पर पड़ेगा? सीकर में। देखो रामगोपाल विजयवर्गीय सवाई माधोपुर से थे, भूर सिंह शेखावत बीकानेर से, गोवर्धन लाल बाबा राजसमंद से। इनको बोला जाता भीलों का चितेरा। क्या बोलेंगे? भीलों का चितेरा, भीलों का चितेरा। और इनकी एक पुस्तक है मित्रों, जिस पुस्तक का नाम है बारात। क्या नाम है? बारात। लो भैया, बारात इनके चित्र का नाम है गोवर्धनलाल बाबा का, भीलों का चित्रा। ठीक है, भीलों का चित्र कौन होगा? गोवर्धनलाल बाबा। रामगोपाल विजय वर्गीय नारी चित्रण बनाता है। क्या? नारी चित्रण बनाता है। ओके।
चलिए, क्या बता रहे हो रे टाबरो, आगे सुनिए तुम लोग, ये ठीक हो गया। अगला सवाल देखिए, और आप सभी विद्यार्थियों के लिए सम्यक अपना स्थापना दिवस मना रहा है, नवा स्थापना दिवस, इसलिए आप सभी जो विद्यार्थी है ऑनलाइन में आना चाहे ऑफलाइन में आना चाहे तो उनका स्वागत है, लेकिन जो घर बैठ करके तैयारी करना चाहता है उन विद्यार्थियों के लिए बता दूं 25% का फ्लैट डिस्काउंट है और ये 15 फरवरी से 20 फरवरी तक रहेगा, उसके बाद बिल्कुल भी नहीं रहेगा। क्या? बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो आपको करना क्या है, सम्यक आईएएस एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद यूज कोड करेंगे सम्यक 25। क्या? सम्यक 25। RAS प्री और PSI के सभी ऑनलाइन कोर्स और टेस्ट सीरीज पर विशेष उपहार है। तो जो टेस्ट सीरीज की बातें कर रहे हैं बच्चे उनके लिए भी हमें बता दूं, दोनों ही टेस्ट सीरीज रहेगी, 25% ऑफ है। तो अभी आप क्या करेंगे, जाइए एप्लीकेशन में और वहां से सारी सारी चीजें और आप देख करके और तैयारी कर सकते हैं। नरेश कुमार बैरवा, बिल्कुल बिल्कुल है ना। तो चलिए, RAS प्री की टेस्ट सीरीज कितने तक की है? देखो अभी तक शायद मैंने पिछली बार देखी थी तो 1100 कुछ रुपए की आसपास थी, ये एग्जैक्ट पता नहीं है, मैंने भी नहीं देखा। कोर्स का मैं बता देता हूँ, नाइन ये मतलब 9000 रुपए का आपको क्या मिलेगा, RAS प्री का कोर्स मिलेगा, ठीक है, RAS प्री का कोर्स मिलेगा। लेकिन टेस्ट सीरीज आप एप्लीकेशन डाउनलोड करो, वहां से आप देख लीजिए, है ना, देख लीजिए। ओके, चलिए अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। हवन करता हाथ बलना, यानी हवन करते हुए हाथ बढ़ गए, हाथ जल गए, बल गए, कुछ भी बोलो राजस्थानी भाषा में, हवन कर रहा था हाथ बढ़ गया साहब। अब बताओ क्या बातें कर रहे हो तुम लोग, मोनी शर्मा, आरजे किस, अमन, तुम दोनों शांति से बैठ जाओ, ठीक है। भला करने पर भी बुराई मिलना, मुफ्त में काम होना, संगत से भला भी और बुरा भी हो जाता, अपना अनिष्ट स्वयं करना। इधर देखो, ये पहला ऑप्शन, भला करने पर भी बुराई मिलना, मतलब हवन कर रहा था, हवन करना अच्छा काम होता है, लेकिन फिर भी बुराई ठीक रे बढ़ जाना, ऐसा होता है। अगला सवाल देखिए, मतीरारो भारो भांदणो, मतीरारो भारो भांदणो, बताओ साहब, मतीरारो भारो भांदणो, अच्छा है ये सवाल, ये लोकोक्तियां हैं, बिल्कुल लोकोक्तियां हैं। हाँ, पार्टी दो, आओ तुम सब लोग ऑफलाइन में आओ, फिर आपको पार्टियां मिलेंगी। मूर्ख समूह को संगठित करने का असफल प्रयास, फसादी आदमी को छेड़ना, किसी बात को व्यर्थ में पकड़े रहना, बदनामी किसी को स्वीकार्य नहीं होती। अब बताओ, अमन रजा कोई दूसरा बालक है वो, है ना। ए बताया कुछ बालक, सी भी बता रहे हैं, ऐसा थोड़ी होता है। इधर देखो इसमें कौन सा हो जाएगा। अरे मूर्ख समूह को संगठित करने का असफल प्रयास मतीरा और बारो बांधना होता है। जैसलमेर की रम्मतों का जनक किसे माना जाता है? रम्मत तेज कवि रामगोपाल भैरुदान, जगदेव पवार, बिछुड़ूलाल सेवग बताएंगे। वो आपने सुना भी होगा, इन्होंने रचना भी की थी। कमिश्नर खोल दरवाजा, हमें भी जेल जाना है, हिंद तेरा न तेरे बाप का, हमारी मातृभूमि पर लगाया बंदी खाना है, हमारी मातृभूमि पर लगाया बंदी खाना है। ये किसने बताया था बताओ? खोसल कुशल शर्मा, आप यहां जुड़ा करो मित्र रोजाना रात्रि 9 बजे अब, है ना। भूल जाओ ना पुरानी बातों को, अब डेली आप यहीं पर जुड़ा करो, ओके। चलिए तेज कवि, बिल्कुल बिल्कुल मित्रों तेज कवि होंगे। कौन होंगे? तेज कवि। जैसलमेर की रमतों का जनक कौन होता है? तेज कवि होता है। तेज कवि की एक प्रसिद्ध रचना है स्वतंत्र बावनी। कौन सी है? स्वतंत्र बावनी। और भी है जैसे मूमल, ठीक है, स्वतंत्र बावनी होगी, मूमल होगी, छबीली तंबोलन होगी, ये सारी सारी रचनाएं। तो स्वतंत्र बावनी को महात्मा गांधी को भेंट किया था इन्होंने। स्वतंत्र बावनी 1943 में महात्मा गांधी को भेंट किया। 1943 में महात्मा गांधी को भेंट किया, महात्मा गांधी को और भेंट करता है, क्या करता है? महात्मा गांधी को भेंट किया। ओके, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। चौकड़िया क्या है? चौकड़िया बताओ। सिरोही क्षेत्र की रम्मत, हाड़ौती क्षेत्र में प्रचलित लोकनाट्य, धाकड़ जाति के लोकगीत, एक लोकवाद्य बताएंगे। RS free test series every Sunday offline और ऑनलाइन होती है, हिंदी अंग्रेजी माध्यम दोनों में होती है। टेक्निकल टीम का, और आप देख पा रहे होंगे कमेंट्स चल रहा है, जो भी बच्चा पूछ रहा था अभी। किरतार बावनी किसकी है? विरुद्ध छहत्री और किरतार बावनी अकबर का दरबारी विद्वान होता है, ठीक है। अब आप सोचो कौन था वो। अच्छा, मैं तो वही स्पीड कम करवाने वाला अमन हूं। अच्छा, तो तेरी बात लग गई मुझे स्पीड कम करवाने वाली है। आइए, इसमें हाड़ौती क्षेत्र का प्रचलित लोक नाट्य जिन बच्चों ने बताया उसे चौकड़िया कहा जाता है। क्या बोलते हैं? चौकड़िया। और भील गरासिया जनजाति में दापा का अर्थ क्या है? दापा बताओ भैया, दापा किसे कहा जाता है? हाड़ौती का लोकनाट्य, बिल्कुल। दुर्शा आडा सही बताया तुमने, ओके मैंने बता दिया। दुर्शा आडा, विरुद्ध छहत्री और किरतार बावनी, बताइए।
इसमें कौन सा? वर पक्ष द्वारा कन्या पक्ष से भोज एवं धनराशि लेना। अच्छा ऐसे क्या? अरे दो क्यों बता रहे हो तुम लोग इसमें? बी बता रहे हो, मैंने अब देखा चेक किया तो ये तो गलत हो गया। ठीक है, तो सुनिए, कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष से कन्या के बदले में धनराशि लेना, इसे कहा जाता है दापा प्रथा। कौन से बोलेंगे? दापा प्रथा। और सुनिए अगला, धारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में होता है? मृत्यु के और तीसरे दिन, और आंगन में वो बिछाई जाती है राख, और माना जाता है कि फिर उस पर सफेद कपड़ा डाल दिया जाता है और उस पर सुबह उठ करके देखते हैं वहां पर किसी के निशान बन जाते हैं, उसे क्या कहा जाता है? अच्छा ए होगा सर, बिल्कुल ए ही होगा। इसमें बताइए गरासिया होगा या फिर सहरिया या फिर मीणा या फिर भील? गरासिया गलत बता रहे हो तुम लोग, सोचो थोड़ा और सोचो। गरासिया जनजाति में होता है, मतलब तुम्हें कुछ भी दिख जाए उसी को चेप देते हो। एक भी बालक ने सही नहीं बताया, ये तो बिल्कुल ही नहीं है। अब बताओ, अमन रजा सहरिया जनजाति, धर्मेंद्र मीना जोरवाल, हेलो बालक, प्रशांत पवार ए नहीं, विक्रम स्वामी एक नहीं होगा इसमें। सहरिया आरजे इक्कीस, मोनी शर्मा सहरिया, सहरिया जनजाति की रस्म होती है ये। आप पढ़ते क्यों नहीं हो टाबरो? अब आ गए याद? ममता चौधरी, विक्रम, पंकज, संगीता, सर बी होगा। तो सुनिए, सहरिया जनजाति की एक रस्म होती है धारी संस्कार। कौन सा? धारी संस्कार। और शहरिया बारह में जो पाई जाती है उसमें किया जाता है, सहरिया है। ओके, अब कैसे आ गया तुम्हें आंसर? सुनिए, आपके लिए जो घर का सवाल था वो कौन सा था उसको मैं ले लेता हूं मित्रों, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि नवा स्थापना दिवस Samyak मना रहा है, इसलिए 15 फरवरी से 20 फरवरी तक, क्या 20 फरवरी तक आप सब विद्यार्थियों के लिए 25% फ्लैट ऑफ रहेगा और 9000 रुपए का आपको स्पेशल और कोर्स मिल रहा है मित्रों, आरएस प्री और PSI का। फाउंडेशन बैच नहीं, आरएस प्री और PSI का बैच जो बिल्कुल लाइव क्लासरूम से लाइव चल रहा है उसका होगा। ठीक है, तो आपको करना क्या है, Samyak आईएएस एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, वहां पर यूज कोड करना Samyak 25, सिर्फ इतना ही रहेगा ये 20 फरवरी तक, उसके बाद में नहीं होगा मित्रों। 35,000 का है लगभग ये कोर्स और 25 का ऑफ है। ठीक है, तो आप ध्यान से सुन लेना, आप जो भी विद्यार्थियों को जिसको भी जरूरत है, आरएस और PSI की तैयारी कर रहा है और इधर उधर भाग रहा है कि क्या करे क्या नहीं करे, तो एक निश्चित तौर पर आपके लिए बहुत बेहतरीन सा ऑफर है। चलिए, अच्छा हम सवाल ढूंढ रहे थे, आपको मैंने एक सवाल पूछा था होमवर्क, कहां पर पूछा था, कुछ तो पूछा था आपसे। अच्छा ये पूछा था मैंने वाद्य यंत्र, इसमें वाद्य यंत्र पूछे थे, है ना, वाद्य यंत्र पूछे थे। Deeply about sir, I want to study deeply about the tribes, where to study. अच्छा ऐसा क्या, तो आप ऑफलाइन में आइए या फिर ऑनलाइन पढ़िए, दोनों ही, दो ही विकल्प हो सकते हैं अब तो। ओके, तो मिलता हूं मैं कल रात्रि 9 बजे। उससे पहले आपको इसका आंसर भी देना है और कमेंट करके बताना भी है आज का लेक्चर कैसा रहा था। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।